तो दोस्तों स्वागत है आपका नाइट टॉक के एक और मज़ेदार एपिसोड में। आज होने वाला है नाइट टॉक पे फुल horror तड़का। आज हमारे साथ हमारे भाई डॉक्टर संयम मौजूद है और भाई हमारी वीडियोस बहुत टाइम से देखते हैं। इन्होंने हमें रीच आउट करा कि भाई मेरे पास एक मस्त एक horror इंसिडेंट हुआ है। हमने भाई से डिस्कस करा, हमने कहा भाई चलो आओ हमारी ऑडियंस को थोड़ा सा एंटरटेनमेंट विद horror का तड़का देते हैं नाइट टॉक पे। तो भाई सबसे पहले तो welcome.
Thanks a lot sir.
स्वागत है भाई, क्या मौज आ रही है आपकी?
मौज सर, मतलब आप पूछो मत, I am out of the world right now. बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। मेरे लिए ये podcast बाद में, मेरे लिए सबसे पहले ये है कि अपने आइडल फिगर्स हैं जो उनको मिल रहा हूँ मैं। Genuinely I admire your struggle, जो भी आपका हसल रहा है podcast में या कुछ भी आप जो करते आ रहे हो, मेरे मुझे लगता है हर फ़ैन यही क्लेम करता होगा, बट मेरे को जेन्युइनली लगता है मैं सबसे बड़ा फ़ैन होऊंगा।
अरे भाई
अरे भाई
अरे भाई।
आप लोगों का हासिल है, आप फाड़ते हुए जा रहे हो, but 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 I admire the most. आप भगवान करे आपको कोई ज़िंदगी में कभी भी ऑब्स्टिकल ना आए एंड आप ऐसे ही रॉक करते रहो।
thank you भाई, thank you भाई। जिस एरिया में आप रहते हो फाजिल में, उस बारे में थोड़ा बताओ। का बॉर्ड पाकिस्तान बॉर्डर से काफ़ी क्लोज है, थोड़ा बताओ।
जी, वो रिमोट एरिया है एंड सतलुज सुना होगा दरिया आपने, वो सतलुज भी कहते हैं वहाँ पहुँचते पहुँचते थक जाता है, मतलब एक बिल्कुल छोटा सा हो रह जाता है, क्योंकि वहाँ सीधी बस भी नहीं जाती मेरे एरिया में। आप आपको बस भी नहीं मिलेगी जिस पे फाजिलका लिखा हो। बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया, बट बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं। I don't know why वो they feel shame about telling that they belong to Fazilka. Malaika Arora है, she is from Fazilka.
अच्छा,
मलाइका अरोड़ा अरबाज खान की जो एक्स वाइफ थी। मेहंदी हसन साहब थे सर, बहुत बड़े सिंगर, बहुत बड़े सिंगर थे वो, गुलाम अली जी के गुरु, वो फाजिलका से हैं। मंदिरा बेदी जी फाजिलका से हैं। और वो सब आर्मी बैकग्राउंड, मैं भी आर्मी बैकग्राउंड का हूँ, मेरी फैमिली, मैं I been to army school, वो सारे मेरे इनफैक्ट मेरे स्कूल से ही पढ़े हुए हैं। बहुत मतलब कंजर्वेटिव सा इंडस्ट्री है नहीं वहाँ पे, सिर्फ एग्रीकल्चरल लैंड है। जो लोग रहते हैं वो उनके पास अभी बस ये टशन रह गया कि दे बिलोंग टू फाजिलका। और वहाँ पे जेन्युइनली लोग एग्जिस्ट करते हैं जिनके पास अभी भी 500-700 बीघा ज़मीन है।
अच्छा।
एंड सबसे बड़ी चीज़ फाजिलका हमारे मतलब किन्नू फ्रूट हम खाते हैं ना, एक मतलब उसको इंडियन ऑरेंज बोल देते हैं, Indian version of orange. Fazilka 55% of the total production kinnow दे रहा है इंडिया को, और सिर्फ चार घर हैं जो दे रहे हैं सारे इंडिया को 55% किन्नू।
ओ
सात सात सौ सात सात सौ बीघा ज़मीन वाले, किला किला बीघा इज मतलब मेरा छोटा यूनिट है, किले जिसको पंजाबी में किला बोल देते हैं, एक किला लाइक 4600 स्क्वायर यार्ड्स, 700 किला ज़मीन है,
भाई ये तो बहुत मैसिव है यार, बहुत ही ज़्यादा है।
मैसिव। वहाँ पे लोग वही रह गए हैं जिनकी सस्टेनेबिलिटी ऐसी है कि उनके पास मतलब वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ हैं, अदरवाइज फाजिलका में कुछ नहीं रह गया, कुछ भी नहीं। आप मतलब जॉब के नाम पे, पॉसिबिलिटीज़ के नाम पे इज़ नथिंग, सिर्फ एक बॉर्डर है और वहाँ से सब सबसे ज़्यादा उस मतलब बदनाम बॉर्डर है वो।
कितना दूर है तुम्हारे फाजिलका से पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वैसे?
आप ये मान लो कि मेरे गांव का जो गुरुद्वारा साहिब है, एक बार हम सुबह सुबह पाँच बजे नॉर्मली पाठी साहब साढ़े पाँच पौने छः बजे पाठ पढ़ना शुरू करते हैं। सिमिलरली मोहम्मडन्स जो है वो वही सुबह अजान शुरू होती है। एक बार मेरी मदर कह रही है कि आज पाठ छेती शुरू, मतलब जल्दी शुरू होगा, she was speaking in Punjabi, मतलब पौने पाँच बजे के आसपास। तो सुन रहे कहते हैं पाठ जैसा पाठ भी नहीं लग रहा, और लिटरली अजान आ रही गुरुद्वारे के अंदर, जो कि बड़ी अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है देखो। बट वो कैच कौन सी फ्रीक्वेंसी कर रहा था? पाकिस्तान की।
ओ।
जैसे हमारा फाजिल का शहर है, genuinely three kilometres away from the border Pakistan, वहाँ का पहला शहर है हवेली। और जो करतारपुर साहब का कॉरिडोर है जो मोदी जी ने अभी खुलवाया है, वो वो कॉरिडोर भी वही है सारा। और एक उसके बाद जैसे हमारा डिस्ट्रिक्ट पहले फिरोज़पुर था, वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लायलपुर है। हमारे फाजिलका में कुछ ऐसे स्वीट शॉप्स हैं जो पाकिस्तान की, सिर्फ पाकिस्तान की मिठाइयाँ मिलती हैं। I wish मैं आपको खिलाऊंगा। एक तोशा करके मिठाई आती है, बहुत ही मशहूर है, आप किसी से भी सुनोगे फाजिलका। और एक जुत्ती, गुरदास मान साहब जो है वो, उन्होंने सारी लाइफ होगी उनको, वो सिर्फ फाजिलका की जुत्ती पहनते हैं। लेदर की जुत्ती सर फाजिलका की टॉप ऑफ द वर्ल्ड है, टॉप ऑफ द वर्ल्ड. मतलब मैंने देखी है यहाँ मेरे शहर से फाजिलका से जुत्ती Australia, Canada, New Zealand import होती है।
अच्छा, और जै, जैसे बॉर्डर इतना क्लोज है तो लोग कर करते हैं कोशिश टापने की, या उधर से या इधर से?
बिल्कुल करते हैं। कई बार क्या, अब मेरे जैसे मेरी ज़मीन कुछ बॉर्डर के ऊपर है एग्जैक्टली, तो रेजिमेंट्स जो आर्मी की चेंज होती है ना, तो डिपेंड करता है। अगर कुछ स्ट्रिक्ट रेजिमेंट आ गई, जैसे अभी गोरखा राइफल्स आ गए थे बीच में, अदरवाइज़ पहले जाट रेजिमेंट होती थी। मेरे फादर के फ्रेंड्स थे सारे लेफ्टिनेंट ब्रिगेडियर, तो पापा जब जाते थे कई बार फार्म हाउस, तो हमने कई बार दोपहर को लंच पहुंचाना उनका, तो कभी ऐसा हमें रिस्ट्रिक्शन फील नहीं हुआ, मतलब स्ट्रेट अवे जाके लंच दे देते थे। और पिछली बार मेरे पापा ऑल ऑफ अ सडन चले गए, कह रहे मैं खेत चक्कर मार के आऊँगा, तो वहाँ गोरखा राइफल्स रेजिमेंट आ गई थी, उन्होंने पकड़ लिया, क्वार्टर गार्ड में ले गए जो आर्मी की जेल होती है। और गॉड नोज़ वो क्या ही करते हैं, उनका इंस्पेक्शन किस हिसाब का होता है फौजियों का, आप इमेजिन नहीं कर सकते। और सारा दिन बैठे रहे, नेटवर्क वहाँ आता नहीं, जैमर लगे हुए हैं और इतने स्ट्रिक्ट जैमर। और बॉर्डर के नाम पे जो मतलब वहाँ पे छः साढ़े छः बजे के बाद जो बीएसएफ है वो अपने कंटोनमेंट्स में या मोर्चे बने हुए हैं, जो बंकर्स बने हुए हैं, उनमें वापस आ जाती है। वहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड हार्ड्स की वायरिंग है, वो उनमें बस स्विच ऑन कर देते हैं वायरिंग को, और वो उसकी मतलब वो इतनी दूर से, मतलब लाइक चार कदम की दूरी से बंदा खींच लेती है अगर आसपास भी आ जाए वायरिंग के।
अच्छा।
हाँ, बट कहने वाले कहते हैं कि अब इन्वेजन इस तरीके तक हो रहा है कि कुछ पर्टिकुलर रीजन है जो वायर का, उसको वो हैक करके लाइक उसको डिसमेंटल करके वहाँ से ट्रैफिकिंग हो रही है, वहाँ से हेरोइन आ रही है, which is a very sad truth about Punjab. हमारा बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, जिसको चिट्टा भी बोल देते हैं, चिट्टा।
और सबसे ज़्यादा वही हो रही है। हमारे गाँव में ही कुछ घर थे ऐसे जो शुरू हुए थे पहले। एक आदमी सुबह उठ के, एक लेमैन अपने खेत जा रहा है और उसको ऑल ऑफ अ सडन एक पॉली बैग मिलता है अपने खेत में और उसको पता चल रहा है कि ये भाई इसकी इंटरनेशनल मार्केट में 92 करोड़ कीमत है, जिसको ये नहीं पता था कि शाम को भाई घर क्या लेके जाना है, खाना क्या है, आज टमाटर नहीं है घर पे, प्याज नहीं है। ऑल ऑफ अ सडन उसको बानवे करोड़ रुपए की हेरोइन मिल गई।
हम्म, ये उड़ता पंजाब में जो फर्स्ट सीन होता है ना,
जी, क्योंकि पाकिस्तान में सर एक मतलब इस लेवल का अनएम्प्लॉयमेंट हो गया है कि वहाँ जो अच्छे एथलीट्स हैं जेन्युइनली वो अच्छे एथलीट्स को वो हायर कर रहे हैं, सिर्फ जेवलिन थ्रो वाले, हैमर थ्रो वाले, डिस्कस थ्रो वाले अच्छे जो एथलीट्स हैं उनको यही काम के लिए हायर कर रहे हैं। उनको एक ही बार एक शॉट में इतने पैसे मिल जाते हैं और वो प्रॉपर कंपस, बड़े ऑर्गेनाइज्ड हैं, कंपस फॉलो करते हैं, जिसके खेत में जानी है चीज़ उसको पहले कॉल चला जाता है।
मतलब एकदम एक्यूरेट है।
सर अब तो मतलब इतने प्रोमिनेंट हो गए हैं, वो एग्जैक्ट उसी जगह पे गिरेगी जहाँ वो बोलेंगे। हाँ, और पहले पहले हमें पता लगा जैसे कुछ घर हैं हम, तब हमने सब मतलब गांव के लड़कों ने मिलके थोड़ा एक मिशन शुरू किया कि यार फ्री करते हैं गांव को इन चीज़ों से। तो वो पॉलिटिकली हमें पता चला इतने साउंड थे बंदे, और साइकिल पे बंदा जा रहा है, आप हमारी आदत होती है जजमेंटल हो जाते हैं हम कि इसके पल्ले क्या ही होगा, साइकिल है, मतलब बड़ा सिंपल लिविंग। बट जब उसके कॉलर को हाथ डाला हमने कि तू ये काम करता है, तो गॉड नोज कौन से मंत्री का फ़ोन नहीं आ गया हमारे पास सर। और हमें ये रियलाइज़ करवा दिया था कि बोले तो शाम को गोली मार देंगे, अपना बैठ जाओ आराम से, ये क्रांतिकारी अपना एटीट्यूड बाहर लेके निकलो यहाँ से। इतना तगड़ा नेक्सस चल रहा है वहाँ पे।
एनीवेज भाई ये तो वहाँ की सैड रियलिटी है, इस मुद्दे पे तो हम बात करने नहीं बैठे आज हम बैठे हैं आपके साथ कुछ एक आपकी नेटिव प्लेस पे कुछ ऐसी चीज़ हुई जो हम खास सुनना चाहते हैं और जनता भी इसलिए हमारे साथ बंधी हुई है इस टाइम। तो चालू करते हैं, क्या हुआ था, कब की बात है, डिटेल में बताइए हमें।
जब से मैंने होश संभाला मेरे को ना कुछ और चीज़ें लगती थी, दिखती थी। एंड अभी जो चीज़ें, क्योंकि मैं अब प्रोफेशनली इसको अडॉप्ट कर चुका हूँ, मैंने एस्ट्रोलॉजी में डिग्री कर रहा हूँ, पीएचडी डॉक्टरेट स्पेशली मैंने एक मतलब कोर्ट में रिट भी फाइल करी है कुछ सिंप्लीफाइड रेमेडीज़ के, मैं आपको बताऊंगा। जैसे आजकल स्टोन्स के नाम इतने कॉम्प्लिकेटेड बता देते हैं, गरीब आदमी पहले तो परेशान होता है, घर पे नेगेटिविटी होती है, ऊपर से वो जाता है किसी एस्ट्रोलॉजर के पास, वो ऐसा नाम ले देता कि भूत भी तरस खा जाए, वो भूत भी उसके घर वाला ये बोलेगा भाई तू छोड़, इसके चक्करों में पड़ रहा है स्टोन के, मैं खुद ही चला जाता हूँ। सिंप्लीफाइड रेमेडीज़ होती हैं सर, हमारे घर पे कई ऐसी चीज़ें हैं जिनसे नेगेटिविटी ख़त्म हो सकती है। एंड वो जेन्युइनली वो ग्राउंड लेवल पे वो चीज़ें मेरी आजमाई हुई हैं। कुछ चीज़ें हैं जिनको मैं पेटेंट करवा रहा हूँ, मैंने क्वेश्चन रेज किया है कोर्ट में। एंड मेरे गुरु थे, ही इज़ नॉट, मतलब अभी है नहीं वो दुनिया में, राजन शेरगिल जी थी सर, वो एस्ट्रोलॉजर थे, बहुत बड़े, कनाडा से थे वो। तो मैंने उनके साथ छः साल लगाए सर लुधियाना में।
तो उन्होंने मतलब मेरे फादर के फ्रेंड थे वो, मतलब इकट्ठे रहते थे वो टोरंटो में। तो उन्होंने मुझे ये बोला था कि मैं फ़ीस नहीं लूँगा तेरे से, सीखना तो सीख ले। मेरे को ये होता था कि चलो मैं चाय पानी पिला दिया करूँगा उनके ऑफिस में, कुछ तो मुझे रीपे करना पड़ेगा। बट उन्होंने मेरे से ना तो फीस ली, मुझे ट्रीटमेंट भी वीआईपी मिला, पर मेरे को ये चीज़ मिली थी कि भाई ये फ्री में सीख रहा हूँ ना, तो मैं पैसे लेके मतलब अप्लाई नहीं करूँगा कभी, फ्री में ही लोगों की हेल्प करूँगा। तो मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से चल रहा हूँ सर। और मेरे को चीज़ें फ्रॉम द क्लास, मेरे को सिक्स स्टैंडर्ड से मेरे को दिखने लग गई थी।
क्या दिखता था भाई आपको एग्जैक्टली?
मेरे घर के बिल्कुल सामने सर एक घर था और उसमें बड़ा हॉरिबल ट्री था, और ट्री कुछ आपको पता है कुछ जॉनर ऑफ ट्रीज होते हैं जिनको हम डार्क सिंबल्स मानते हैं। कुछ पीपल, पीपल इसलिए उसको मतलब थोड़ा वो मान लेते हैं क्योंकि पीपल पे सबसे ज़्यादा रिचुअल्स होते हैं हमारे हिंदुइज्म में, सिखिज़्म में।
पीपल का पेड़।
अब सिख मतलब मानते हैं बुत परस्ती के खिलाफ है, बट स्टिल लोग करते हैं। हर कोई बंदा जो फंसा होता है अपने घर पे किसी प्रॉब्लम, पॉवर्टी से लड़ रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो वो रिचुअल्स करेगा, रेमेडीज़ करता है। और उस पर्टिकुलर पीपल पे सर जिनके घर था वो उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी, कोई भी आ रहा है उपाय करके जा रहा है पीपल पे। बट वो पीपल क्या है ना, वो इतनी ज़्यादा रेमेडीज़ कर करके वो इतनी डार्क वो चीज़ बन जाती है क्योंकि वो सारे उसी पे जाती हैं चीज़ें। तो मेरे को क्या होता था सर, मेरा फ्रेंड था जिसका घर था वो, एंड उनकी जॉइंट फैमिली थी ठीक ठाक अच्छी खासी, मेरी भी जॉइंट फैमिली थी। हम गली में खेल रहे होते थे ना, और मैं आर्मी स्कूल पढ़ा हूँ, जैसे मैं वीकेंड्स पे घर जाता था, तो मुझे इतनी नॉलेज नहीं थी कि रूटीन रूटीन में मेरी गली में कौन रह रहा है कौन नहीं। और घर वाले भी थोड़ा रिजर्व रखते थे शुरू में कि पढ़ता रहे अपना, क्योंकि मेरी गली में माहौल बिल्कुल ये था कि मतलब। और मैंने क्या किया, बॉल चली गई छत पे, पहली बार तो पतंग उड़ा रहे थे हम, पतंग गई, पतंग लेने के लिए मैं चला गया, वहाँ पे एक लड़का मिल गया मेरे को सर। और मुझे क्या होता था फील, उसको मिलते ही मुझे कैसा फील होता था, जैसे कुछ दिन पहले मैं गुरुजी बैठे थे आपकी, आप ही के साथ podcast हो रहा था, वो बिल्कुल बिल्कुल सटीक चीज़ें बता रहे थे जो रियलाइज़ होती है हमें जब हमारे पास कोई एंटिटी आती है। गूज़बम्प्स बड़ा नेचुरल प्रोसेस है बॉडी का, शिवर होता है, चाहे जितनी मर्जी गर्मी हो, पसीना आ रहा हो, एकदम से शिवरिंग होएगी आपको अगर आसपास कुछ भी आएगी चीज़ अननेचुरल। तो वो उससे मेरी बात इतनी ज़्यादा नहीं होती थी ऑब्वियसली। और कभी भी आइडेंटिकल साउंड नहीं होती इन चीज़ों की, हर बार अलग साउंड होती है। जैसे हम, हमारी साउंड यूनिफॉर्म है, मैं अगर बात करता हूँ मेरी पिचिंग, अगर मैं हेलो बोलूँगा फ़ोन पे तो सामने वाला पहचान जाएगा, इनकी साउंड यूनिफॉर्म नहीं होती सर। सबसे बड़ा ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं चाहता था बताना कि इनके बारे में यूनिक चीज़ें क्या हैं। और एक ये बहुत कंफ्यूज्ड एंटिटीज़ होती हैं सर, मतलब लाइक ये होता है कि जैसा ऑरा बंदे का ज़िंदा रहते हुए है ना, उससे टेन एक्स वीकर होता है मरने के बाद। हम इन ये बट इतने मैनिपुलेटिव होते हैं कि हमसे वो चीज़ें गलत करवा जाते हैं, अदरवाइज़ इनमें इतना ज़्यादा पावर नहीं होता कि कुछ भी कर सके।
एक बार अपने आप को फिजिकली दिखाने के लिए भी इनका बीस दिन का जोर लग जाता है। और वो लड़का लिटरली मेरे को मेरी बॉल पकड़ के या पतंग पकड़ के ही खड़ा होता था जब मैं छत पे जाता था। और मैंने उसका निक नेम रखा हुआ था लाला, लड़के का। और उसने बॉल या पतंग पकड़ा दी। ऐसा लगता था कि वो पहले ही मतलब चीज़ें प्रॉपर ऑर्गेनाइज मैनर में बॉल पकड़ी हुई है, सीढ़ियों पे चढ़ा हूँ तो सीढ़ी ऊपर वाली, सबसे ऊपर वाली सीढ़ी पे खड़ा हो, ये ले भाई बॉल। और मैंने उससे बॉल पकड़नी और वापस आ जाना भाग के। और एक दो बार मेरे को खेलता हुआ दिखता, all of a sudden vanish vanish हो जाता। सबसे बड़ा सस्पेंस ये कि ऊपर कोई रूम ही नहीं था। मुझे ये लगता था कि इसका घर है ऊपर, ऊपर रूम था ही नहीं। इनफैक्ट वो एक दीवार थी जिसको मैं उसका घर समझता था। एंड वो उस पर क्या चीज़ें, एक प्रॉपर सर एक घर का जैसे किचन होता है ना, वैसा एक प्रॉपर सिमेट्रिकल चीज़ें रखी होती थी, बड़े अच्छे से सफाई बड़ी शानदार। मेरे को ये होता था कि चल इसकी फैमिली नहीं होगी, इनका कुछ भतीजा वगैरह होगा, नीचे वाले इनको अकोमोडेट कर रहे होंगे, पढ़ा रहे होंगे, पर इतना छोटा बच्चा, मेरे मिसकंसेप्शन तो आते थे मन में।
कितना छोटा था वो?
मेरे से एक दो साल बड़ा था, like I was in sixth and probably he like हाँ
eighth ninth नॉर्मल दिखता था, नॉर्मल।
हाँ, बड़ा बड़ा डिसेंट और ओल्ड स्कूल। जैसे अमिताभ बच्चन की पुरानी मूवीज देख लोगे ना, निक्कर बच्चे ऊंची ऊंची निक्कर वाले बच्चे नहीं होते, वैसा था।
हम्म।
मतलब इन द ट्रेंड, जब हमारे यहाँ काफ़ी ट्रेंडी चीज़ें आ गई थी, अच्छे कपड़े आ गए थे, वो बड़ा ओल्ड स्कूल था, बड़ा ओल्ड स्कूल। और बड़ी खाकी शर्ट्स पहनी होती थी, बड़ी जेन्युइन सी, और एक बड़ी पंजेंट स्मेल होती है सर। सबसे बड़ी आइडेंटिकल प्रॉपर्टी जो है वो बेयर नहीं कर पाता बंदा, बट तब मैं इमेजिन नहीं कर पाता था कि उसमें से आ रही होगी। जब ये एंटिटी आपके पास आएगी ना, सबसे पहले जो चीज़ आप रिकग्नाइज करोगे that is a smell, it is a very bad odour. क्योंकि ये कोई 142 साल की उम्र का होता है, कोई तीन सौ सैंतीस साल उम्र का है, तो नहा तो रहे नहीं है जनरली। इसको चलो एज अ जोक भी ले लो, बट इसीलिए ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं सर ये इत्र वगैरह से, क्योंकि ये मेस्मराइज हो जाते हैं जैसे ही फ्रेगरेंस, हम फ्रेगरेंसेस लगा के अच्छी अच्छी निकलते हैं ना, इसीलिए हम एंटिटीज़ कैच करते हैं। आइडियली ये इतना सीख कर रहे होते हैं कि इनको कुछ अच्छा स्मेल मिल जाए, क्योंकि इनकी फीड भी वहीं से होती है सर। खाना हम रख देते हैं ना खाने के लिए, तो उसका जो खाने का स्मेल होता है उसी से पेट भरता है। एक बोटी पे बताते हैं ना, जिन्नात जो होता है, एक बोटी पे सारी उम्र सेवा कर लेता है बंदे की, किसी कितने मर्जी बंदे मरवा लो उससे, एक ही बोटी दिखा के, उसी की फ्रेगरेंस दिखा के।
अच्छा जी।
हाँ, ये उसी पे फीड करते हैं सर, प्रैक्टिकली तो खा नहीं सकते। तो अब मैंने अपने दोस्त से भी बात नहीं करी कि ये कौन है। प्रॉबेबली हम हम आप अगर आपके साथ कोई बैठा है या आपके घर में रह रहा है, ऑब्वियसली आप उसको कुछ अंडरलाइन करके तो पूछोगे नहीं कि ये कौन है ना। तो ऑल ऑफ ए सडन क्या हुआ सर, घर में लड़ाई हो गई उनके, तो कह रहे कि हम पार्ट पार्टीशन करेंगे तो पेड़ कटवाओ सबसे पहले।
तो पेड़ कटना शुरू हो गया मेरे घर पे, वो जेसीबी क्रैशर वो जो आगे, और जिस दिन पेड़ कटा वो मेरे फादर मदर ने भी रियलाइज़ किया कि मेरी गली में तीन दिन तक इतनी डरावनी आवाज़ें आती रही, बहुत मतलब लाइक रात को चीखने की आवाज़ें आती थी और वो सब सुन रहे हैं कंसिडरेबल। बाकी चीज़ें तो मुझे अकेले को रियलाइज़ होती थी, और मेरी मदर एकदम से डर, डर के उठ रही हैं, मेरे फादर को बोल रही है कि मेरे को नींद नहीं आ रही, और इतना डिस्टर्ब हो गया था सिस्टम वो पेड़ कटाना जब। उसके बाद मैं सो रहा था, एक दोपहर की बात है सर, मैं स्कूल से आके सो रहा था, वो बंदा मेरे सपने में आ गया। एंड सपना ऐसा कि मैं अपनी पूरी एनर्जी के साथ बात कर रहा हूँ उससे, ऐसा आप रियलाइज़ नहीं करोगे कि आप सपने में हो, कई बार होता है हमारे साथ भी ऐसा। मेरी एनर्जी उससे बात कर रही है प्रॉपर। वो कह रहा है वीरे, पंजाबी में बात कर रहा है वो, कहता वीरे मैं चलिया। मैं कहा कित्थे चलिया? कहता मेरा घर तोड़ता, गाली निकाली उसने। मैं कहा केड़ा घर तोड़ता तेरा? मैंने कहा कौन सा घर तेरा, वही तो है घर। कहता नहीं मेरा घर टुट गया देख, कहता टाहनियाँ मतलब ब्रांचेज, कहता ओह्दे गली च सारियाँ खिंडियाँ पईयां ब्रांचेज, कहता मेरा सारा घर मेरा सब कुछ खत्म करता इन्होंने। वो मैं कहा तू तेरे पेरेंट्स कित्थे ने तू? कहता नहीं मेरा कोई नहीं हैगा। कहता अब जेह्ड़ा इक घर सी वो भी, और इतनी मैच्योर टोन में वो बंदा बच्चा बात कर रहा है, और मैं मतलब मेरे को याद है उसकी आज भी, अभी मेरे सामने लिटरली मैं आपको बताऊं मुझे गूज बम्स हो रहे हैं, क्योंकि मैं वो बात आज कर रहा हूँ उस दिन के बाद, और अभी मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं अभी मेरी राइट ना उससे बात हो रही है, क्योंकि उस, उस उसका ऑरा इतना स्ट्रांग था वो बच्चे का। तो I felt sad about him कि वो उसका घर चला गया ये। तो मैंने अपना दोस्त जो था उसको मैंने बोला कि मैं कहा यार लाले दा ऐदा ऐदा करके केड़ा घर टुट गया? कहता लाला कौन है? ऑब्वियसली नाम तो मैं नहीं रख रखा था। मैं कहा जेड़ा जो बच्चा आपके ऊपर रहता है। कहता कौन रहता है, पागल हो गया तू? कहता कौन रहता है यहाँ पे? तो मैंने ये आई गई कर दी बात, वैलिडेट नहीं। मैंने मुझे ये था कि मूड स्विंग आ रहे होंगे या झूठ मार दिया, ऑब्वियसली मुझे तो दस बार मिल चुका है वो, तो ये कुछ ऐसा ही बोल रहा होगा। फिर मैंने उसकी मदर से ये चीज़ कंफर्म करी, तो उसकी मदर, उसका भी सिमिलर रिवर्ट था कि कोई नहीं रहता, तेरे को क्या हो गया, तू पागल हो गया। और मैंने अपने आप को ही अंडर एस्टिमेट करके कि नहीं यार मैं इल्यूजन्स, मैं कुछ हेल्यूसिनेट कर रहा हूँ। बच्चा जो होता है ना, चंचल मन होता है, तब खुद पे भी शक हो जाता है कई बार कि नहीं यार गलती हो गई होगी, चलो साइड हो गया मैं उस चीज़ को। But I was wishing deep inside my heart कि भाई ज़िंदगी में ये फिर से ना हो, क्योंकि जब वो आता था ना ठीक ठाक ड्रेन करके जाता था मेरे को।
अच्छा।
तीन दिन स्कूल नहीं जाता था, एक बार मेल हो गया उससे, दो तीन दिन स्कूल नहीं जा पाता, सुबह सुबह एक सौ चार फीवर।
हाँ।
और मैंने वो चीज़ कंसिडर करी है क्योंकि मेरी बॉडी पे वो चीज़, और तब पेरेंट्स को बंदा बता
तो नहीं, जब ये फीवर वाली चीज़ होती थी तब ये नॉर्मली खेलते हुए हो जाती थी या वो सपने में दो तीन बार और आया आपके?
उससे पहले ना, जैसे
जैसे आप बॉल लेने गए उससे, आप वापस आए और आपको फीवर चढ़ गया।
शाम, उसी शाम को, उसी शाम को, हाँ उसी शाम को, क्योंकि डायमेंशन अलग है और एंड पेरेंट्स को यूजुअली एक्सक्यूजेस लगते हैं ये चीज़ें when you are in childhood.
अच्छा।
तो मैं अपने मदर को बोलता था कि ऐसे ऐसे करके लाला कहते, मतलब मेरी मदर ज़्यादातर मैं जब भी आता था सर घर तो मेरी मदर यूज टू बी मतलब with me all the time. तो मेरी मदर ने एक आधी बार तो देखी होती वो चीज़, अगर मैं देख रहा हूँ तो। मेरी मदर को आइडिया तक नहीं है उस चीज़ का। मेरे को वो she was trying to take me to the doctors basically. वो कह रहे हैं कि पता नहीं क्या हेल्यूसिनेट कर रहा है ये। और उस टाइम पे सर बहुत सारी चीज़ें आती जाती थी, बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि मेरे घर के बहुत पास बैटल फील्ड्स हैं, वहाँ पे एनकाउंटर के नाम पे बड़े इनोसेंट लड़के कुछ थे, सिख हिंदू राइट्स हुए थे जब इंदिरा गांधी इमरजेंसी वाला टाइम था। तो क्या करते थे, मेडल्स लेने इन ऑर्डर टू मतलब अब प्रमोशन हो जाए, पुलिस वाले कुछ करप्ट पुलिस वाले पाँच सात लड़के घर से उठाए, बेचारे पढ़ते हुए उठा लिए। मैदान था मेरे घर के पीछे, वहाँ मैदान में हमें आवाज़ें सुनते थे लिटरली गोलियों की कि आज इतने ठोक दिए। मतलब मेरे पेरेंट्स बताते हैं चौरासी में जब इंदिरा गांधी असैसिनेशन हुआ है, उसके बाद मतलब लाइक सिख आइडेंटिटी पे एकदम से क्राइसिस आ गए थे पंजाब में, ऑल ओवर इंडिया भी आए थे, दिल्ली में भी सर कुछ है, मेरे मेरी फैमिली में आधे लोग हैं सिख हैं, आधे लोग हिंदू हैं, तो बताते हैं आपस में कॉन्ट्राडिक्ट भी होती हैं चीज़ें, बट दोनों ही कौम कौमों ने सफ़र किया बहुत गंदा वाला जब इंदिरा गांधी का असैसिनेशन हुआ था। क्योंकि पंजाब में क्या हुआ, बस आ रही है, बस में से सारे बंदे उतार लिए, सिख इधर हो जाओ फिल्टर कर लिए, हिंदू इधर हो जाओ, जितने भी सिख हैं साइड करके हिंदुओं को गोली मार दी सबको उसी वक्त। और वर्ल्ड क्लास असला होता था उनके पास, वर्ल्ड क्लास असला, असॉल्ट राइफल्स, मतलब जो पुलिस वालों के पास अभी तक नहीं है, 84 में पंजाब में वो अभी भी है लोगों के घरों में, वहाँ पे रूटीन सारे कैरी करते हैं। तो मेरे घर के पीछे मैदान था सर, और मेरे को कान में अलग अलग विस्लिंग्स, अलग अलग बातें सुनती थी, लाइक कुछ ही पोर्शन बात का कि मेरे मेरे घर पे जाके ऐसे बोल देना, और मेरे को आइडिया नहीं तेरा घर कहाँ है भाई, मतलब लाइक वो चीज़ें चाहती थी कि मैं उनका मैसेज लेके जाऊँ, but I was too you know too young, मैं क्या, बट ये हो जाता है कि अगर आप एस्ट्रल विजन कर पा रहे हो ना, तो आपकी एज जो है वो एंटिटीज़ को आपकी एज बहुत बड़ी लगती है, वो मतलब आपको बहुत काबिल समझते हैं, अगर क्योंकि उनको ये चीज़, वो तो हमने सबको देख सकते हैं, आपको ये चीज़ पता है, वो हर किसी को देख सकते हैं। हमारे जो डिसीज्ड पे, मतलब पेरेंट्स हैं, एंसेस्ट्रल्स हैं, वो हमेशा एवरी टाइम हमें देख सकते हैं।
अच्छा।
हाँ, हम कभी भी छुपे नहीं हुए उनसे, कभी भी। मेरे father he just pass away two years back. मैं कुछ ऐसी बातें हैं वो ख़त्म नहीं हो पाएंगी podcast में जेनुअनली, क्योंकि उन्हीं के चक्कर में मैंने फिर से दोबारा शुरू किया, क्योंकि मेरे कुछ आंसर्स थे जो लास्ट टाइम मेरे और मेरे फादर का मुलाकात हो नहीं पाया अच्छे से, and he just passed away. वो आए बाहर से, तो मेरे को कुछ आंसर्स चाहिए थे, एंड जेन्युइनली मैंने, मेरा तीन घंटे उनसे बात चली है।
तो आप ध्यान लगाते हो तब होता है।
ध्यान लगाता हूँ सर, मेडिटेशन से ही होता है, और कोई वे आउट है नहीं।
तो आप अभी अभी आप एक साइकिक मीडियम कह सकते
मीडियम, हाँ, psychic medium is a very heavy word, I can say sensitive जिसको बोलते हैं, क्योंकि साइकिक मीडियम तो वो हो गया। अगर इस चीज़ पे मैं
जो प्रॉपर ही मैसेज कन्वे करते हैं, अपनी बॉडी में बुला लेते हैं, वो हो जाता।
एग्जैक्टली, मेरे को इस चीज़ से सर आउटकम नहीं, ओनली फॉर दैट प्रॉस्पेक्ट मैंने इसको प्रोफेशनली नहीं लिया, क्योंकि मुझे आउटकम नहीं चाहिए थी इस चीज़ से, क्योंकि मेरा जो जज्बात जुड़ा हुआ था इस चीज़ से कि होली है ये चीज़ भगवान की दी हुई है, तो मैं इससे पंगा पैसा नहीं कमाऊंगा, तो इसलिए अपनी पढ़ाई करी, सुपीरियर सब कुछ करा, और अब इस काम में मैं अपना पूरा इन्वेस्ट कर, मेरे पास पैसा है, घर वालों का पैसा इन कामों में लगाऊंगा तो तंग होंगे, क्योंकि मैं पैसा तो ले नहीं रहा किसी से। मेरे हॉस्पिटल्स हैं सोनीपत में, एक अल्ट्रासाउंड सेंटर है और वाइफ मेरी गायनक है, मैं हॉस्पिटल संभाल रहा था सब कुछ ठीक, बट अब मैं अपना इतना भगवान ने वाहिगुरु ने मेरे को कर दिया है काबिल कि मैं अपना हॉबी फॉलो कर रहा हूँ और मैं जम के ध्यान करता हूँ, और मैंने बहुत कंसिडरेबल वेट लॉस किया है सर, सिर्फ ध्यान से, जिम भी नहीं गया मैं। ध्यान पाँच मिनट का ध्यान इज़ इक्वलेंट टू तीन दिन की नींद, जेन्युइनली। आप नहीं सो रहे, दो तीन दिन से नहीं सो रहे, पाँच मिनट आप ध्यान कर लो। एंड ध्यान has nothing to do with the religion, कोई भी हो बंदा, पाँच मिनट, मैं जो कहता है मेरे का कंसंट्रेशन नहीं बनता, मैं अभी ध्यान लगवाता हूँ उसका अभी, और कोई जो कहता है एंटिटीज़ नहीं होती, मैं अभी बुला के देता हूँ, अभी बुला के देता हूँ।
यहाँ किसी भी जगह आ जाएंगे।
सर ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, it is very big statement to make, मेरी प्रेस्टीज का सवाल है, but genuinely I am telling you, क्योंकि ये चीज़ें मैंने इजी, ये क्यूरियोसिटी मेरे को इन पंगों में मतलब
बट कुछ कुछ ऐसी जगहें तो होती होंगी जहाँ स्पिरिट्स एंटर नहीं करती, या पॉजिटिव स्पिरिट्स भी होती है, नेगेटिव भी होती है, ऐसा।
ऐसा होता है। बट उस चीज़ में एक तो ये होता है ना कि आप बिल्कुल ही, अगर आप जैसे औजा या कुछ चार्ट वगैरह हम बनाते हैं, जो normally we use to do that in hostel, हम बहुत करते थे पंजाब यूनिवर्सिटी में, हिमाचल के बंदे बहुत हैं, and Himachal was a taboo place to be, वहाँ बहुत ज़्यादा होती हैं चीज़ें। तो मेरा रूममेट था, चार्ट बना के बैठा, मैं हॉस्टल से वापस आ रहा हूँ, कहता भाई भूत बुलाएंगे आज। तब तक मैं इन चीज़ों से बाहर आना चाह रहा था सर, क्योंकि मेरा फेज़ शुरू हो गया था कॉलेज में पढ़ाई का, और मेरे को ये चीज़ें खींचती थी पीछे, और मैं चाह, मैं मेरे को जेन्युइनली बाबा पीर फ़कीर पैगंबर बनना पसंद नहीं था। I was मतलब बीइंग अ कूल बॉय कि मैं नहीं भाई, मैं लोगों, मैं मतलब पूछ कहाँ निकालता फिरूंगा लोगों की गद्दी लेके, मेरे को थोड़ा ये वो लगता था। तो मैंने कहा कि भाई मेरे को इन चक्करों मत डाल भूत बात के, मैंने सारे देखे हुए हैं। कहना नहीं भाई, मैंने कहा देख अगर ना आया ना तेरा भूत बनाऊंगा यहाँ पे, मैंने उसको ये बोला। कहता नहीं भाई आप फिक्र मत करो, बैठ जाओ दो मिनट, अभी यहाँ बुलाऊंगा। और he was damn confident about that genuinely. और मेरे को अंदर खाते तो ये हो रहा था, मैं कहा ये बुला लेगा, मतलब मुझे तो पता है ऑब्वियसली कि आ जाती है वो चीज़, आ जाती है जेन्युइनली।
क्योंकि स्पिरिट्स जो हैं sir, they are wanderers basically, वो अनसेटिस्फाइड लोग हैं जो बेचारे जिनका मुक्ति नहीं हो पा रही एंड वो हेल्प सीक करते हैं और वो चाहते हैं कि तड़पते हैं कि कोई नाम ले ले एक बार या कुछ एड्रेस कर दे लोग कि यार इस रूम में कोई है। एक मिनट में रिवर्ट आता है सर, एक मिनट में, बिल्कुल।
अच्छा।
बट उनको वो एनवायरनमेंट सूटेबल लगना चाहिए उनके अकॉर्डिंग जेन्युइनली। और ये भी नहीं कहकर एनवायरनमेंट सूटेबल नहीं है या वो होली प्लेस है या उसको बांधा हुआ है या अभिमंत्रित है, कुछ रेमेडीज़ ऐसी हैं। आपकी एपिसोड मैंने देखा था, वो बता रहे थे 108 हनुमान चालीसा करके गलावे में उसको हम फूक मार के 108 बार रख देते हैं ना और गेट पे बांध देते हैं, मजाल है नेगेटिव एंटिटी सच में घर में नहीं घुसेगी, चाहे कुछ करते रहो। तो ऐसी ऐसी जगहों पे वो नहीं जाते, बट वो मीडियम को बता, सेंसिटिव को ये चीज़ बता देते हैं कि भाई जिस जगह पे तू बैठा है यहाँ नहीं मिलूंगा, बाहर आ जा। और जेन्युइनली कान में विस्लिंग होती है सर, मेरे मेरे लेफ्ट ईयर में विस्लिंग होती है। इट्स नॉट अबाउट कुछ करण पिशाचनी से रिलेट नहीं है ये चीज़, जेन्युइनली जो हेल्प सीक कर रहे हैं ना। और कुछ लोग ऐसे गंदे एक्सीडेंट्स में घर से निकले बेचारे कुछ बोल के, गंदे एक्सीडेंट्स में मरे हुए लोग घर पे नहीं पहुंचे, कुछ लापता हुए लोग, वैलिडेशन किया मैंने कि वो मर चुका है उसकी फैमिलीज़ में। एंड मेरे को अगर चांस मिलता है यहाँ वापस आने का, मेरी बातें ख़त्म नहीं हो पाएंगी एक एपिसोड में, आई मतलब मैं एक एक चीज़ आपको प्रूफ में दिखाऊंगा। कुछ फैमिलीज थी मेरे आसपास जो मेरी रीच में थी when I was in 11th, तब मैं थोड़ा बहुत करने लग गया था help for the sake of help, क्योंकि मैं देखता था कोई कितना वल्नरेबल है, क्योंकि कोई मेरे सामने आके खड़ा हो गया बेड पे और बहुत ही ज़्यादा बुरे हाल है, और जेन्युइनली जिस स्टेज पे इनकी डेथ हुई होती है ना उसी हुलिये में होते हैं सर।
वैसे वो जो बच्चे वाला किस्सा था वो आपने वाइंड अप नहीं करा, उसका क्या हुआ और वो कौन था और कैसे?
वो उससे पहले जो घर था ना उनका बच्चा था, वो छत से गिर के डेथ हुई थी उसकी सर, छत से गिर के डेथ हुई थी।
ओ, और वो पीपल के पेड़ पे रह रहा था।
उनकी फैमिली को आइडिया नहीं था सर ये ज, इनको अपनी बिलोंगिंग्स, बच्चा तो खैर अनगाइडेड मिसाइल होता है, उसको तो पता ही नहीं है ना मुझे कहाँ जाना, वो तो स्टक हो जाएगी वहाँ पे सोल। पाँच साल से छोटे बच्चे की स्पिरिट को एंजल बोलते हैं, क्योंकि बच्चे प्योर होते हैं, इंटेंशन उसका किसी को डराना तो इंटेंशन होगा नहीं। एक बच्चा बस परेशान हो रहा है, तंग हो रहा है, बार बार आपको अपनी अपीयरेंस दिखा रहा है, तो वो ये भी नहीं बोल पाएगा कि उसे हेल्प चाहिए, ऑब्वियसली बच्चा है वो। तो एक दो बार ये होता था कि वो रोता हुआ देखा मैंने, जैसे रोता हुआ बहुत बार फ्रीक्वेंट विजिट्स होती थी सर, बॉल लेने चला गया, पतंग उड़ा रहे हैं, कुछ भी। मेरे को ऐसा लगता था कि लाइक एनी अदर डे जैसे आम लोग खड़े हैं वैसे खड़ा वो, इतना ज़्यादा कॉमनली, इतना ज़्यादा उसको देखा। और कभी वो रो रहा है कभी, और हमेशा अकेला देखा, जो कि बाद में रियलाइज़ करी मैंने चीज़, जो कि बच्चा अकेला हो, अनअटेंडेड तो रहता ही नहीं ना बच्चा, इतना छोटा बच्चा, कुछ तो कोई तो पेरेंट पास होगा, और नीचे वालों का कोई लेन देन नहीं। वो मैं पहले अपने तरफ से, हम क्या बुनने लग जाते हैं चीज़ें, तो वो वैसे ही चलने लग जाती हैं। तो मैं ये रिलेट कर रहा था कि भाई नीचे वालों का कुछ लगता है वो, बट वो अकेला बच्चा ऊपर क्या कर रहा है धूप में, दो बजे ढाई बजे अकेला बच्चा, और उसी शेप में उसी चीज़ वही चीज़ करता हुआ मिलता है मेरे को। मैं पतंग मेरी गई तो पतंग खड़ा हुआ लेके खड़ा हुआ है, बॉल लेके खड़ा हुआ है, एंड उसने कभी हेल्प मांगी नहीं।
तो तब तक मेरे को भी ये था कि भाई दिख रही हैं कुछ ना कुछ अड़ंगा होगा तेरा, तू भगवान में ध्यान दे। तो मेरे घर के पास मंदिर था, मैंने वहाँ जाना शुरू किया। और तब ध्यान is a very taboo subject, ध्यान दूँ तो दूर दूर तक नहीं करते थे लोग, बस ढोल पीट के आगे मंदिरों में लंगर खा लिया, तो जिंदाबाद हो गया काम। तो मेरी mother was too much into भक्ति, वो सुबह तीन बजे उठ के पाठ करती हैं। तो उन्होंने मेरे को बोला कि पाँच मिनट बह के ना साह अपना आंदा जांदा साह है ना, मतलब लाइक इन नाइन्टीज़ मेरे को कि आते जाते सांस का ध्यान रख पाँच मिनट के लिए भगवान, मतलब मेरे को पता है, वो मेरे को कहते थे कि तेरे ना मतलब तू टिकेगा नहीं, तेरे खड़ा बाल है, पर पाँच मिनट मेरे कहने पे आते जाते सांस का ध्यान कर ले। और मैं I wish कि मेरा ध्यान, और एक दिन हुआ ऐसा कि पाँच मिनट जेन्युइनली मैं निकाल गया सांस का, और एकदम से मेरे को वाई बाई, एकदम से वाई बाई। और मेरे को फिर जैसे हम पुरानी गांव में लोग आते थे ना सर मूवीज़ दिखाने, जो हम ऐसे लगा के देखते थे, फ्लैशेस चल रहे हैं, एकदम से मेरे आगे फ्लैशेस चल गए, थाउजेंड्स ऑफ फ्लैशेस चले मेरे आगे, और वो सारी डिसीज्ड एंटिटीज़ थी जो मर चुके लोग हैं। और पर्टिकुलर, हाँ, और पर्टिकुलर उस रीजन में सर कुछ लोग तो ऐसे निकल आए जो बहुत नियर बाय हैं, पर उस उस टाइम तक मैं बड़ा भी हो गया था। तो मैंने जाके उनकी फैमिली में, अब एक बंदा इक्कीस सौ रुपये और सोने की चैन एक जगह पड़ी थी, इक्कीस सौ रुपये और सोने की चैन, वो उसकी जान फंसी हुई थी कि भाई मेरी माँ को बता दे ये इस जगह पड़ी हुई है। I can बिल्कुल।
आपने करा वो काम उनका?
तो ऐसी चीज़ों में ये हो जाता था कि इसको मुक्ति तब मिलेगी यार ये काम कर दूंगा तो। वहाँ पे सवाल ये नहीं रहता कि बात इक्कीस सौ की है, चलो इक्कीस सौ तब बहुत था, बट ये हो जाता है ना क्योंकि बंदा घर से निकला दही लेने यार, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, कितनी चीज़ें अनफोल्डेड रह जाती हैं लाइफ में। तो मेरे को शुरू से सर दिख रही थी ये चीज़ें। और उसके बाद जब मैंने कंसंट्रेट करना, एक फेज़ आया मैंने कंसंट्रेट करना शुरू कर दिया प्लस वन में। मैं तब क्या सब्जेक्ट्स हम अपने अपने इंडिपेंडेंट ले लेते हैं, बंदा थोड़ा एक बार फ्रीडम आ जाती है, प्लस वन में फ्रीडम आती है एक बार, टेंथ के बाद हमें थोड़ा बाउंडेशन नहीं फील होता इतना ज़्यादा। तो तब मैं पंगे लेने लग गया था इन चीज़ों से, बातें करने लग गया था। और उससे पहले जेन्युइनली मैं अवॉइड ही करता था ये चीज़ें।
तो ये बच्चा फिर उसके बाद भी दिखता था आपको?
नहीं, ये नहीं दिखा, ये नहीं दिखा सर।
और आप बता रहे थे कल ही आपके सपने में आया, तो क्या कहता?
कल सपने में आया। वो क्या हुआ ना, एक वही न्यूटन्स लॉ, जैसे ही अगर आप किसी चीज़ को एड्रेस करते हो ना, वो चीज़ का ध्यान आप पे जेन्युइनली आ जाता है। जैसे शाहरुख खान का डायलॉग है कायनात मिलाने में, जेन्युइनली अगर आप घर पे बैठे किसी चीज़ का ध्यान कर रहे हो, भगवान का ध्यान, सिमिलरली हमें सवाब मिलना शुरू होता है जब हम नाम लेते हैं भगवान का। एंटिटीज़ भी यही हेल्प सीख करती है, जैसे ही आप उनका नाम लेते हो, all of a sudden they just blink it away, आपके सामने आके खड़ी हो जाती है
तो ये कितने टाइम बाद आपको कल दिखा है फिर?
उसी उन्हीं उन्हीं टाइम्स के बाद। क्योंकि मेरे दिल में ये जो बातें थी ना, मैं जेन्युइनली किसी को, एक टाइम ऐसा आ गया था कि सामने वाले को बताओ और उसका उतना आईक्यू नहीं है या उसकी उतनी समझ ही नहीं है कि मेरी बात ले पाएगा वो, तो बताना छोड़ दिया।
तो कल क्या कल क्या बोला उसने, कल क्या कम्युनिकेट किया?
मेरे को सिर्फ फ्लैशेस हुए, आया सपने में कितने चले हैं फिर, मतलब मैं कहीं जा रहा था, मेरे को उसने पंजाबी में ही बोला, पर प्योर पंजाबी बोलता था वो, छोटा था और उसी शेप में, मैं कितने चलिया फिर, मैं क्या सीधा चलिया, कहता अगे सांप है, मेरे को इतनी बात हुई बस, कहता अगे सांप है, ध्यान से मेरे को बोला।
और I was wishing के in deep inside my dream के सांप दिख जाए मेरे को। सांप अच्छा होता है देखना, सपने में सांप अच्छा होता है।
सपने में सांप दिखना अच्छा क्यों होता है भाई?
सर इसको रिलेट करते हैं कि आपको पता चल जाएगा कि कौन आपको बैकबाइट कर रहा है। जेन्युइनली आपका एक ऐसा टाइम आ गया है, क्योंकि ड्रीम सिग्निफिकेंस, अगर आप डायरी पढ़ोगे ना, ड्रीम सिग्निफिकेंस डायरी एक रशियन साइंटिस्ट ने लिखी हुई है और वो बंदे ने ठीक ठाक आर एन डी करी है इस चीज़ पे। वो बता रहा है कि ड्रीम अगर आपको सांप आ गया सपने में तो आपका जो मतलब आपको जो बिट्रेयल मिलना ना लाइफ में वो ख़त्म हो गया, वो कट गया।
अच्छा।
हाँ, you will be like, you will be attentive for the sake of future के भाई ये, और वो इतना मतलब आइडेंटिकल होता है सांप कि ये नहीं कि सपने में फ्लैश, प्रॉपर सांप आपको एक मतलब एक दो मिनट डरा के जाएगा सपने में, अगर आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि यार ये चीज़ का कुछ सिग्निफिकेंस है, ये ऐसा सपना नहीं है। वो मतलब अलग सपना होता है वो जब सांप आता है।
उसके बाद क्या करना चाहिए? अलर्ट हो जाना चाहिए या वो चीज़ प्रॉब्लम हट गई सांप के आने से?
बिट्रे नहीं होता जो होने वाला होता है लाइफ में।
ये तो मैंने सुना है कि देख लकी होता है, अगर सांप सपने में आता है तो ये लकी।
सर आजकल आजकल के टाइम पे ना लकी वाला लकी भी लॉटरी निकलने वाला लकी नहीं रहा। आजकल ये होता है कि साला कोई अपना धोखा ना दे, इतने में ही जिंदाबाद है काम।
सही बात है।
अब आजकल ये हो गया ना कि भाई मेरे को कोई अपना चोट ना मारे, इतने में ही खुश हूँ मैं, तो बिट्रेयल नहीं होता। अगर आपको सांप, और आपको अगर सांप काट गया, that is quite related to health कि आपको बहुत गंदे वाला ऑब्स्टिकल, हेल्थ ऑब्स्टिकल आने वाला है, क्यों काटना नहीं चाहिए।
अच्छा, अगर काट लिया।
और अगर आप वो काटना चाह रहा है और आप भाग रहे हो तब भी हेल्थ वाला होता है कि आप उस सिचुएशन को अवॉइड कर रहे हो, बट सांप का इंटेंशन है कि वो आपको काटेगा। एक होता है सपने में सांप आया भाई, या तो सांप आपके गले में है, वो तो ये होता है कि आप बिट्रेयल को कॉन्कर कर रहे हो कि आप मतलब यहाँ से पकड़ के जो बंदा आपको धोखा दे रहा है उसको यहाँ से पकड़ के कह रहे हो कि तेरा बाप हूँ मैं, धोखा मत दियो। अगर सांप आपके गले में आराम से बैठा है तो आप कॉन्कर करते हो जाओगे अपनी सारी लाइफ। और शेर का अलग सिग्निफिकेंस है सपने में, लाइक सेम सिचुएशन कि आपने अगर सांप आपके पास बैठा है और आपको बाइट नहीं कर रहा ना, तो आपका किसी आसपास के लोग, किसी की हिम्मत नहीं होगी आपको बिट्रे कर जाए।
अगर सांप बंधा हुआ है, हाथ पे टाइट बंध गया है।
आप ऐसे होगी आपके आसपास पिन ड्रॉप साइलेंस है, अगर किसी ने आंख भी मारी है तो आपको पता चल जाएगा वो ऐ-, ऐसा अटेंटिवनेस दिखाता है। मतलब आपका ऑरा इतना स्ट्रांग है, अगर आपको सांप गले में दिख रहा है या हाथ पे दिख रहा है तो आप इतने शानदार हो कि भाई आपको धोखा नहीं देगा कोई।
और शेर का क्या सिग्निफिकेंस?
शेर का, शेर रिप्रेजेंट करता है पावर, और शेर का सपना आते ही आप ये चीज़ फील करके देखना, कुछ ही दिनों में, कुछ ही दिनों में फेज़ ही अलग चल पड़ेंगे लाइफ के।
हम्म।
शेर ये नहीं कि हम जा रहे सर्कस का शेर दिख रहा है, फ्लैशेस हो रहे हैं, वो रेलेवेंट, प्रॉपर रेलेवेंट सपना आता है सर कि शेर के सामने खड़ा हूँ और वन टू वन बात हो रही है, ऐसा इस टाइप का सपना होता है और सबको सेम आता है। आप मानोगे इसी चीज़ मैं, क्योंकि मैंने दो तीन बंदों से हमारा, मैंने थोड़ा एक ट्रेंड शुरू किया है, अपने जैसे लोगों को बुलाता हूँ मैं अपने घर पे शाम को कॉफ़ी पे, हम सात आठ लोग जो जिनको कह सकते हैं सेंसिटिव, not psychic, बहुत बड़ा वर्ड है, तो हम experience share, same identical dream, सांप और शेर, ऊँट भी दिखते हैं कईयों को, बट मेन तो बंदा ध्यान इन्हीं चीज़ों पे देता है कि मेरे पास एक तो स्ट्रेंथ एंड पावर हो। मेरे को शेर का सपना नहीं आया कभी, पर फिर भी वाहे गुरु की मेरा ठीक है, ज़िंदगी में सब ठीक चल रहा है तोरी फुल्का, बट सांप आता है मतलब ऑफनली मेरे सपने में, क्योंकि लोग बट बिट्रे करने वाले लाइफ में बहुत होते हैं। और जेन्युइनली सर कुछ चीज़ें ऐसी पता चलती हैं और वो आपको पता चल जाएंगी पहले कि ये बंदा तब से प्लॉटिंग कर रहा था, और वो सामने आएंगे आपके।
अच्छा भाई, आप बता रहे थे कि एक और किस्सा आपके साथ कुछ हुआ था जो आप कह रहे थे कि वो बहुत ज़्यादा स्कैरी है, वो आप
बहुत स्केरी है सर। और साथ के साथ ये चीज़ कि इन चीज़ों को, एंटिटीज़ को सबसे ज़्यादा प्यार होता है अपने बिलोंगिंग से। अब अगर मैं किसी के पास, मरने वाले के पास अगर शेड्स हैं, सनग्लासेस हैं ना कि भाई ये करेरा के सनग्लासेस हैं मेरे, तो अगर वो मर गया और गॉड फॉरबिड अगर वो उसने नहीं पहने हुए थे तो भाई जाएगा नहीं वो, वो वापस आ जाएगा अपने घर पे सनग्लासेस लेने।
अच्छा जी।
हाँ जी, सबसे बड़ी चीज़ कंफ्यूज मैं इसलिए बता रहा था, एंटिटीज़ कंफ्यूज होती है क्योंकि इनको पता ही नहीं होता ये मर गए हैं जेन्युइनली। आप ये चीज़ें मैं मैं चाहता हूँ आप वैलिडेट करें, बड़े से बड़े एस्ट्रोलॉजर, इनको पता ही नहीं होता ये मर गए हैं। सबसे ज़्यादा कंफ्यूज और स्टेयर केस में होते हैं सर, ये सीढ़ियों में मिलते हैं, सीढ़ियों में रहते हैं ये,
घर की स्टेयर केसेस।
घर की स्टेयर केस में सर। जिस घर में नेगेटिविटी है उस उस घर की सीढ़ियों में अगर आपने सीढ़ियों में हनुमान जी की मूर्ति लगा ली, जिंदाबाद है काम, भाग जाएगा उसी वक्त।
बट जैसे सर आप कह रहे हो कि वो पता नहीं होता उन्हें मर गए, तो उनके लिए तो हनुमान जी हनुमान जी होंगे।
सर हनुमान जी तो मेरे लिए हनुमान जी है, पर मैं किसी और के घर में क्या कर रहा हूँ? एक वेलबींग, देखो अपना एक बंदे का वो होता है ना कि ये चीज़ जस्टिफाइड है नहीं। अब कोई है मेरे को देख के डर रहा है, मैं उसको क्यों ही डराऊंगा जाके? तो वो सेंस ऑफ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि भाई मुझे यहाँ नहीं रहना है। और गॉड इक्विवेलेंट है ये चीज़ें, आपको कहते हैं ना भाई शैतान है, भगवान है तो शैतान भी है, शैतान इक्वली है ब्रदर, इक्वली है, ये चीज़ है। और सबसे ज़्यादा इनकी छाप होती है इनकी बिलोंगिंग्स पे। 2007 में बब्बू मान साहब की मूवी आई थी हशर, और पंजाब में एक ट्रेंड होल्ड हो गया था सर, मतलब जिसका ज़िंदगी में, जिसको मैं कह रहा हूँ, जिसने ओपोजिट जेंडर का कुत्ता भी नहीं रखा ना लाइफ में, वो भी फीलिंग लेके घूमता था बेवफाई वाली, ऐसे सारे आशिक हो गए थे मूवी देख के। और अपने जिसकी गर्लफ्रेंड भी है, फ्रेंड भी है, उसको भी बोलते थे कि भाई तू मेरे को धोखा ही दे दे यार, क्या फीलिंग आ जाए बब्बू मान वाली। हशर मूवी आई थी तो जिप्सी, उसमें वाइट जिप्सी थी, तो हम यूनिवर्सिटी तब पढ़ते थे, मेरे दिमाग में सर तब मैं we were quite well to do, घर पे कोई पूछता नहीं था खर्चा वर्चा, तो जिप्सी के लिए तीन चार लोगों ने ही पैसे जोड़ लिए, हम जिप्सी लेके आएंगे। और हरियाणा बॉर्डर पे फाजिल्का के पास एक गांव है डब वाली, सिद्धू मूसेवाले ने वहाँ से जीप तैयार करवाई है जहाँ से मैंने जिप्सी ली थी उस टाइम पे। तो जिप्सी लेने के लिए मेरा दोस्त था रूममेट, उसको भेज दिया, मैं कहा जा आर एन डी करके आओ। वो बठिंडा का था, बठिंडा के साथ डब वाली है। उसने रात को दस बजे मेरे को फ़ोन किया भाई जिप्सी मिल गई, मैं जिप्सी लेने चला गया। ये उसी इंसिडेंट की बात हो रही है सर जो स्कैरी।
और मेरे को भी इतनी क्यूरियोसिटी जिप्सी की कि भाई कल के कल बब्बू मान बन जाएंगे सुबह सुबह चंडीगढ़ पहुंचते ही वापस। सर गए और वो फैमिली को एक डेढ़ बजे रात को हमने तंग किया कि अभी लेके जाएंगे गाड़ी। वो बंदा कह रहा कि पागल हो गए यार, सवेरे आ जाओ, एफिडेविट भी साइन होने हैं। भाई नहीं, गाड़ी अभी लेके जानी है बस। वो गरारी नहीं फंस जाती बच्चों वाली, वो तो उनके खेतों में खड़ा रहा मेरा दोस्त, तो उस जब तक मैं चंडीगढ़ से बठिंडा नहीं पहुंच गया, उसके घर के सामने खड़ा हुआ ऐसे जिप्सी को देख रहा है। तो जाते ही ऐसे जिप्सी देखी हमने, और हमें पता नहीं था कि वो जिप्सी, उसका जिप्सी का सच सीन क्या है। बात होगी और मन जो मन में सोचा हुआ था रेट, वो ही मुंह से रेट बोल दिया बंदे ने, भाई पकड़ पैसे। उसमें हालांकि तब जिप्सी पेट्रोल व्हीकल है और पेट्रोल थर्स्टी व्हीकल है, ये पुलिस वाले या फौजी संभाल सकते हैं जिनको सरकारी तेल मिलता है, आम, आम लोग नहीं चला सकते। पाँच छः किलोमीटर की एवरेज है। उसमें डीजल इंजन था और वो बंदा बोल रहा है आरसी, आरसी भी नहीं है गाड़ी की, कोई मसला ही नहीं, हमें किसने पूछ लेना, भगवान है हम, मतलब सोच ऐसी होती थी। वो बंदा कह रहा आरसी उरसी है नहीं, पुलिस वाले के चक्कर च ना फंसे, इम्पाउंड हो जाएगी। वो मगा पुलिस वाले देखे ही नहीं आप कदे, जान दो। आरसी के बिना गाड़ी उठाई सर ले आए। तो सर जिप्सी लेके हम बठिंडा से निकले हैं, तो रात का टाइम था, दो ढाई बजे के आसपास, और सुनसान होता है और ये टाइम भी थोड़ा वैसा है। तो रास्ते में Gypsy all of a sudden एकदम से मेरे को एंटिटी जैसे शीशे में दिखी, और मेरा दोस्त सो रहा था साथ में, वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, वो मेरा रूममेट रहा है, और मैंने उसको तंग नहीं किया, वो फ्रीक आउट कर जाता है इन चीज़ों पे। तो मैंने देखा और मुझे ऐसा हुआ कि ये पर्टिकुलर जिस जगह से हम पार कर रहे हैं तो ये उसकी टेरिटरी होगी। कई बार होता है ऐसा, हुआ है मेरे साथ कि टेरिटरी होती है इनकी, मार्क करी हुई। तो थोड़ी आगे गए, मेरा कान खींचा इतने गंदे तरीके से, मतलब चीख निकल गई, ऐसा कान, मतलब हाँ ऐसा कान खींचा मेरा।
अच्छा जी।
और उसके बाद मैंने सर ब्रेक मारी गाड़ी की, तो मेरा दोस्त उठ गया, कहता क्या हुआ? मैंने कहा चाय पी लेते भाई, ढाबा भी आ गया था रास्ते में। तो मैंने सर चाय पी, और चाय पीते जैसे आके स्टार्ट करी, जिप्सी स्टार्ट नहीं हुई, और शानदार चल रही थी, सब कुछ ओके था, या तो पता हो ना कि चीज़ें डिटेक्ट, ये प्रॉब्लम कर रही है, कुछ भी नहीं, एकदम से बंद हो गई। और सुबह तक बैठे रहे भाई, सेल्फ मारते, बैटरी डाउन कर ली। फिर एक बंदा आया, उसने रनर, मतलब रनर बैटरी जो होती है वो भी डाउन। फिर एक पूछा वर्कशॉप, कहते हैं नहीं भाई छब्बीस किलोमीटर दूर है। मेरी ज़िद कि भाई जिप्सी चंडीगढ़ लेके जानी है, क्योंकि ये था कि भाई चंडीगढ़ जाते ही भाई दिन बदल जाएंगे, ये जिप्सी पहुंच गई तो। और रास्ते में सर मेरे को ये एक दोस्त था, उसके पास जीप थी, विलीज हमारे वहाँ बहुत चलती हैं, पुरानी जीप्स होती हैं जो वर्ल्ड वार टू। उसको कॉल करा, उसका गांव था। मैंने कहा भाई आजा तू, गाड़ी टो करनी है, चंडीगढ़ जाना। तो बोला भाई आ गया।
दोस्त सर्कल सारा ही ऐसा कि चाहे दो बजे रात को तीन बजे आवाज़ मार लो आ जाते। तो सर रस्सी ली, सब कुछ करा, नायलन की रस्सी ली, गाड़ी बांध ली, और रस्सी हाई टाइट टेंसाइल स्ट्रेंथ वाली इसी पर्पज़ के लिए। वो वर्कशॉप वाला भी बोल रहा था कि ये एस रस्सी नाल मैं ट्राले खिंचे है, मतलब जेनुअनली। और जैसे ही पहला गेयर उसने जीप का डाला, रस्सी टूट गई, और कुछ भी बेंड नहीं है, कुछ भी टेम्पर्ड नहीं है उस जगह से रस्सी जहाँ टूटी, और ऐसे टूटी जैसे बड़ी फाइन क्वालिटी किसी ने काटी होती है रस्सी, कुछ उसके रेशे नहीं बाहर, कुछ नहीं मतलब। और हम इतने अंधे हुए हुए जिप्सी के चक्कर में इंटेंट नहीं समझ रहे कि क्या हो, कि मतलब कि ऑब्स्टिकल आ क्यों रहा है इस चीज़ में। तो उसके बाद मैं आया हूँ, मैं देखने लगा हूँ गाड़ी में कुछ ऐसी चीज़ पड़ी हो कि रस्सी को ऐसे गांठ मार दें ऐसा। वो कह रहा है कि यार पूरी रस्सी टूट गई तो गांठ भी ऑब्वियसली गांठ क्या ही करेगी। मेरा दोस्त बोल रहा है, कहता यार इतने कहीं वर्कशॉप यहाँ छोड़, चंडीगढ़ ले जाने की क्या बात कर रहा है तू। मैं कहा यार चंडीगढ़ नहीं, कम से कम लुधियाना तो ले चल फिर, क्योंकि मेरा अपना मिस्त्री बैठा है वहाँ पे। मेरे फादर ना ट्रैक्टर्स के इंजन कराते थे वहाँ पे, शानदार मिस्त्री है, उसको फ़ोन भी कर दिया सुबह सुबह एक्साइटमेंट में, कहना ले आ भाई। सर हमने तीन रस्सियाँ डाल के बीस पच्चीस की स्पीड पे जिप्सी ले गए। रास्ते में तीन चार बार कान में आवाज़ आई कि गलती कर रहे हैं, गलती, पंजाबी बोल बोल रहा था कि गलती कर रहे हैं। मेरे को, मैं उस चीज़ को जिप्सी से रिलेट नहीं कर पा रहा था, तब मैं एक्सेस नहीं कर पा रहा था कि ये इस चीज़ को लेकर हो रहा है। वो मैं कहा गलती की कर रहे हैं, मेरे को तब मतलब ऐसे फ्लैशेस तो पहले भी बहुत हो रहे थे लाइफ में, तो मेरे को ये था कि बाकी सब चीज़ों की तरह ये हो रहा है ना। मैं कहा की गलती होगी, दस ता दे, गल भी दस सारी, सिर्फ यही बोल रहा गलती कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं।
और पीछे बैठा हुआ भी दिख रहा है आपको?
नहीं, वो दो तीन बार फ्लैशेस हुए, उसके बाद नहीं हुए। उसके बाद तो सर आइडेंटिकली कान खींच के उसके बाद तो सिस्टम चला हुआ ना, एक डेढ़ किलोमीटर के बाद कोई ना कोई मतलब बढ़िया जलवा हो जाता था। फिर भी हम ढीठ लुधियाना लगा दी गाड़ी, और मिस्त्री के पास गाड़ी खड़ी की। मिस्त्री बोल रहा, कहता बीमारी क्या होगी इसको, अच्छी भली गाड़ी यार, शानदार गाड़ी, कितने की लेके आए हो? उसको रेट बताया, वो हैरान। चलो कह रहा है ऐसे ऐसे करके इसकी ना हेड में प्रॉब्लम आ गई है, all of a sudden. Head एक ठीक ठाक मतलब वो चीज़ इंजन का बैक बैकबोन हो गया, एकदम से हेड में क्या प्रॉब्लम आ गई, सब कुछ। वो बंदा भी बोल रहा था जिससे खरीदी थी कि भाई सिंथेटिक ऑयल डलवाया तीन दिन पहले, सब चीज़ टच। तो मिस्त्री ने इंजन हेड वगैरह खोला, मेरे को बोला जा घर चला जा, अपने खाना पीना खाया। मैं सोचा कि चल नहा के चंडीगढ़ निकल जाएंगे, जिप्सी ठीक हो जाएगी। सर वापस आया, जिप्सी डन हो गई थी मेरी। मिस्त्री बोला, मैंने कहा ट्राई ले ले, मिस्त्री को बोला, प्रमोद नाम है उसका, मैं प्रमोद ट्राई ले लै। कहना बाबू तू ले ट्राई, कहना मैं मैनू बयालीस साल हो गए, कहना बड़ा कॉन्फिडेंटली बोलते हैं ना बंदे कि जिप्सी का जिप्सी का ही काम करता था वो, जिप्सी और ट्रैक्टर्स। कहना मैं ट्राई ट्रू नहीं ली ज़िंदगी च कदे, ले जा इन्हूं जित्थे मर्जी तमिलनाडु ले जा, कहना मेरे को बोला। ठीक है भाई। सर मैंने सेल्फ मारी, सेल्फ मरी, गाड़ी स्टार्ट हो गई और एक मिनट बाद ना कड़ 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 आवाज़ आई और सारा इंजन सीज मार गया उसी वक्त। और वो मिस्त्री परेशान हुआ, अपने सिर पे ऐसे ऐसे हाथ मार रखा था, क्या हो गया ये। मैंने उसको बोला, मैं कहा तू मतलब बयालीस साल यही कुछ किया तूने, मतलब ठीक ठाक गालियाँ दी उसको। मैं कहा भाई अब और फंस गया यहाँ पे। मेरी ज़िद इतनी ज़्यादा कि चंडीगढ़ बंद जिप्सी ले जाऊँगा मैं, हॉस्टल में तीन नंबर हॉस्टल के बाहर जाके खड़ी करनी है रूम के बाहर साला, मतलब और तो और दुश्मन होगी, मतलब वो तो जलेगी भाई जिप्सी ले आया। इसके चक्कर में ना उसको पहुंचाने में हम हमारा पूरा जोर लगा हुआ है और वो साला सब कुछ कर रहा है उसको वहाँ रोकने के चक्कर में। वो तो ये कह रहा था कि बठिंडा वापस पहुँचा दे इसको। और उस रात एक्साइटमेंट में, मतलब उस टाइम मीनवाइल वैसे सर नींद नहीं आ रही कि भाई जिप्सी ले ली, एक्साइटमेंट इतनी होती थी। तो सर मैं फाइनली मैंने चंडीगढ़ बोला उसको, मिस्त्री को भी, मैं कहा तू जैसा भी है। और क्या हुआ, उसने हेड खोला तो पता चला गैसकेट उल्टी बांधी हुई है उसने। बयालीस साल से बंदा जो जिप्सी का काम कर रहा है, गैसकेट उल्टी बांध दी उसने जिप्सी की। और मैं मैं भी इतना तो देख के लेमैन को भी पता, मैं कहा कि कम कर, मतलब ये क्या किया उसने। वो कहता बाबू मैं तो सीधी बनी, मतलब वो इतना एम्बेरस हो गया वो बंदा। और वो कसम खा रहा है अपने काम की, अपने औजारों की। कहता यार मतलब ये की खेड़ हो रही है, कहता सवेरे सवेरे। मैं कहा तू भरावा इनू पैक कर दे, मैं चंडीगढ़ बुड़ैल में काम करवा लूँगा इसका। सर मैं चौ तीसरे मिस्त्री के पास जाके फिर खड़ी कर दी मैंने चंडीगढ़।
चंडीगढ़ कैसे फिर टो लेकर टो करके गए?
टो करके सर, टो करके।
दोस्त भी परेशान हो गया आपका।
दोस्त वो तो चलो उसको तो ये था, उसके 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 लिए फेवर इतने कर रखे हैं उसको तो चल मैं तेलंगाना भी ले जाता चाहे, बट जेन्युइनली वो यूनिवर्सिटी पहुंचने पे पे नहीं आ रही, क्योंकि हमारा इंटेंशन ये था कि यूनिवर्सिटी पहुंचानी है और पहुंचने पे नहीं आ रही। चलो फाइनली उसको एंटिटी को भी पता चल गया, वो भी साले जिद्दी हैं ये। सर बुड़ैल में जिप्सी का काम हो गया, चल पड़ी, यूनिवर्सिटी ले आया। मेरे को क्या रियलाइज़ होता था, जी जिप्सी की सीट पे बैठते ही और ही चेंज है भाई, बंदा ही और हूँ मैं। मेरे दोस्त बताते थे मेरे को कि भाई तू पागल है, मतलब तू करता क्या जी, मतलब मेरे में ना एक एड्रेनलिन मतलब इतना गंदा रश आ जाता था ब्लड में कि मैं एक तो साला उसके बाद कोई रेड लाइट नहीं देखी मैंने वो जिप्सी चलाते हुए कि चंडीगढ़, हालांकि चंडीगढ़ बहुत डिसिप्लिन सर, तेरह चलान,
बहुत स्ट्रिक्ट है भाई।
हर जगह कैमरा है भाई वहाँ तो।
मतलब अगर पुलिस वाले चाहें एक चौक पार ना करने दे बंदे को। और मैं ऐसा मतलब डिवाइडर पे चढ़ा देता उसको कभी, मतलब क्या ही नहीं, मतलब ऐसा लगता था बेडरूम में घुसा देंगे किसी के, ऐसा मतलब ऐसे करते थे वो कॉन्कर कर। और मेरे को सर मैं जितना टाइम वो गाड़ी चला रहा हूँ मुझे ध्यान नहीं रहता था कुछ भी, मेरा उससे कुछ मेमोरी नहीं बन रही थी गाड़ी से, और मैं पागल हुआ हुआ था। मेरी गर्लफ्रेंड थी, वो मेरे को बताती है, हालांकि दोस्तों पे यकीन नहीं आता, कुछ कुछ बातें ऐसी भी बोलते हैं, कहते तू तो, मेरी गर्लफ्रेंड बताती है, कहती तेरी शक्ल में ना, कहती शक्ल ही किसी और की दिखती थी उस उस टाइम। मीन वाइल होता है जो कि होती है ये चीज़,
गाड़ी चलाते हुए।
ऑल द टाइम जैसे मैं अब कॉलेज ले गया हूँ सुबह, हॉस्टल से कॉलेज वॉकिंग डिस्टेंस पे है, जिप्सी पे जा रहे हैं सुबह, और मैं रात सारी रात सर सोचता रहता था कि कब भाई सेल्फ मारूं, कब सुबह होएगी सेल्फ मारूंगा। क्रेजी क्रेजी, जैसे कि वो बंदा रहा होगा।
हाँ।
अरे टायर चाट चाट के साफ करते थे सर, चक्कर मार के आए एक किलोमीटर का, टायर धोने लग गए आके ब्रश के साथ, इतने ऑब्सेस्ड हो गए थे। और मैं मैं, मैं जेन्युइनली I swear मैं नहीं कर रहा था वो चीज़ें, ये चीज़ें मैं नहीं कर रहा था, वो मैं इंसान ही और बना हुआ हूँ।
ठीक है, फिर क्या हुआ, फिर क्या बात बनी?
तो एक दिन सर पुलिस वाला हाथ दे लिया पुलिस वाले ने चौक पे, और मैं मेरे दोस्त उन्होंने मेरी बाजू पकड़ ली, कहते क्या कर रहा तू, मोड़ ही नहीं रहा। पुलिस वाला सेंटर में आके खड़ा हो गया रोड पे, और एक तो हार्ड सॉफ्ट टॉप थी, छत उतरी हुई है, इतने इतने टायर बाहर है, वैसे ही वो बदमाशी बुरी, तो वो पुलिस वाला ऑब्वियसली रोकेगा। तो सुबह सुबह डिस्क से आ रहे थे हम, चंडीगढ़ नौ सेक्टर में डिस्क था एथीनिया, वहाँ से सुबह पार्टी करके हम आ रहे हैं, और पार्टी पे भी सर लड़ाई लड़ाई हुई है, और मैंने एक बंदे को ठीक ठाक, ज़िंदगी में कभी किसी का हाथ नहीं उठाया किसी पे, और उस दिन बंदे को ठीक ठाक पकड़ पकड़ के मार दिया। मतलब इतने काम, मतलब उस टाइम ये मेरे को साला डेथ पेनल्टी क्यों नहीं लगी, साला को जेल क्यों नहीं होगी, मतलब भगवान भी साथ था। और पुलिस वाला सर सेंटर में आके खड़ा हो गया रोड पे चालान काटने के चक्कर में, और मेरे दोस्त तो मेरे को गालियाँ दे रहे हैं, कोई एक बाल पकड़ रहा है, एक हाथ पकड़ रहा है, रोक ब्रेक मार। मैं मेरे मेरे इंटेंशन में क्या रहा, चढ़ा दे साला मार दूँ पुलिस वाला आज मैं।
अरे अच्छा।
बिल्कुल सर। और मतलब चलो इसका मैं आपको प्रूफ भी भेजूंगा ये चीज़ का। मेरे दोस्त ने ना मतलब, और पुलिस वाला <laughs> उसको पता चल गया ये पागल है साला, मतलब आप एक इस इतने डिस्टेंस पे आ जाते हो जब अगले को रियलाइज़ हो जाएगा चढ़ाएगा ये।
कि ये नहीं रोकेगा। हाँ।
सर सात साइड में पार्क था, वो छलांग मार के पार्क के अंदर, और मेरा ये इंटेंशन था पार्क में घुसाऊंगा भाई। एक तो बंदा साइड भी हो गया, मैं फिर उसके पीछे लगा हुआ हूँ।
गाड़ी की कितनी स्पीड थी उस टाइम?
स्पीड नॉर्मल थी, स्पीड साठ सत्तर मान लो, वो कंसिडर नहीं करी मैंने, बट एक कंसिडरेबल गाड़ी चल रही है और सामने वाला को ये है कि भाई मैं नीचे आ जाऊंगा गाड़ी के, और पुलिस वाले को मेरे को ये बुखार चढ़ा कि इसको मारूंगा साले को, ये आगे कैसे आ गया, और कितना बड़ा क्राइम है, हीनियस क्राइम है ये चीज़।
हम्म।
और मैं तब मेरे को रियलाइज़ हुआ कि गलत है यार सिस्टम ये। तो सर क्या हुआ रात को ना, उस रात को जैसे सुबह सुबह आए हम, आके मैं रूम पे सो गया, और तब मेरे को पता पता चला था कि इन चीज़ों ने अगर अपनी अपीयरेंस दिखानी है ना फोर्सफुली, तो कोई टाइम नहीं होता, टाइम इफेक्टिव नहीं है। स्लीप पैरालिसिस किसको बोलते हैं, कुछ भी नहीं है वो चीज़। मेरी सारी बॉडी नंब, मेरी गला इतनी ज़ोर से पकड़ा हुआ, इतने ज़ोर से, वही एंटिटी जो फोटो में शीशे में दिखी थी, और इतनी हॉरिबल स्मेल, इतनी गंदा ओडोर जो मेरे को पूरा पहले से आता था, पंजेंट स्मेल होती है बड़ी।
अच्छा।
मेरे को बंदा ये बोल रहा है, कहंदा तू सालिया मेरी गड्डी नूं हत्थ किवें ला लिया मेरी, मतलब मेरे को बोल रहा है, कहंदा मैं अपने बापू नूं हत्थ नहीं लान दिता। और जेन्युइनली पाँच मिनट वो बंदा बोलता रहा, कुछ कुछ बोलता रहा, और ऐसे मतलब अब मार देगा, अब मार देगा, मेरे ऊपर बैठा हुआ बंदा इतना ज़्यादा।
हम्म।
मैं और मेरे दोस्त ने एकदम से मेरे को मतलब बात उठा, वॉशरूम गया, पानी का गिलास ला के मुंह पे मारा उसने मेरे, और मेरे को ये रियलाइज़ हो रहा था कि मेरे ऊपर बैठा, और उसके बाद भी काफ़ी टाइम तक सर वो बंदा वहीं खड़ा रहा और मैं अपने दोस्त को बोल रहा हूँ कि देख रहा, कहता पागल हो गया वो, इतना फ्रीक आउट कर गया वही बंदा, कहता मेरे को पता था, कहता ये तू नहीं हैगा। उसको वो मान गया ये चीज़, तब मान गया वो कि वाकई में कुछ ना गल-, गलत है। और मेरे को वो बंदा सामने खड़ा, कहता हाँ चलाएंगा जिप्सी, कहता मेरी, और लिटरली वो बोल रहा है और आंखें इतनी डरावनी, इतनी डरावनी आंखें थी सर। तब मैं मतलब लाइफ में अपनी पहली बार डरा था इस चीज़ से।
हुलिया कैसा था बंदे का?
सर फटी हुई शर्ट, बिल्कुल फटी हुई, पैर नंगे पैर था और पैरों के नाखून मतलब जगह जगह से खून बह रहा, इतनी वल्नरेबल कि जहाँ हाथ लगा रहे हो ना, मैं जैसे उसको हाथ लगा रहा था ना, इतनी वल्नरेबल और सॉफ्ट होती है ना, एंड मतलब ऐसा फील हो रहा था कि यकी सा नहीं फील होता जैसे, उस टाइप से फील हो रहा था कि जैसे कि ड्रेनेज पाइप से कुछ स्मेल आती है ऐसे उस टाइप का। एंटिटीज़ वैसी ही रहती हैं ता उम्र, जितना टाइम भी ये सस्टेन करेंगी जब तक मुक्ति नहीं मिलेगी ना, ये उसी फॉर्म में रहती हैं, जैसे एक्सीडेंट हुआ हो या सुसाइडल अटैम्प्ट हुआ हो। तो सर मैंने उसके बाप को बंदे को फ़ोन किया और उसको ये चक्कर पड़ गया कि साला कहीं जिप्सी ना वापस दे जाएं। और मैंने कहा, मैं कहा बाबा ऐदा ऐदा करके, मैंने नाम लिया उस बंदे का, आ, मेरी बात हुई थी उनसे, मैं नाम नहीं ले पाऊँगा उसका। मैं कहा बाबा जिप्सी की गल नहीं, मैं कहा ओह्दे मुक्ति दे कोई ओह् करा लो उपाय उपाय। उसको कहंदा मैं मेरे वापस वूपस नहीं लूँगा मैं गाड़ी। और मैं कहा वापस को छोड़, मैं फूक दूंगा इसको गाड़ी को, गाड़ी छोड़ तू। पर भाई तेरा ब-, मैं कहा मैं तेरे बेटे का हुलिया मैं बताता हूँ भाई कौन था, किसकी कार है। मैं कहा क्यों दे दी हमें भाई। मैं भगवान से दुआ ही करता हूँ ऐसा पेरेंट हो भी ना किसी का, जिस हिसाब के उसके फादर का फीडबैक था। और वो ठीक मरा बेचारा लड़का, बाद में सिंपथी हुई हमें उससे। उसका फादर वाज लीस्ट बॉदर्ड, कहता फूक दो इन्हूं जिप्सी नूं, मैं की लेना देना, मतलब उसने बेचने की ही सोची। अदरवाइज हमारे साथ अगर भगवान ना करे कुछ ऐसा होता है, हम बिलोंगिंग संभाल के रखते हैं लोगों की। मेरा भाई है बड़ा रेडियोलॉजिस्ट था, उसको सी बी जी बाइक लेके दी थी, he was in Ahmedabad while he was doing M D radiology कर रहा था, अपनी पढ़ाई कर रहा था। He just passed away in an accident. उसकी सी बी जी हमने रखी हुई है संभाल के। ऑब्वियसली उसमें एनर्जी होगी उसकी, कपड़ों में सबसे ज़्यादा, अंडरगारमेंट्स में सबसे ज़्यादा, रुमाल में सबसे ज़्यादा। तो इन चीज़ों को तो सवाल ही पैदा नहीं होता आप किसी और को दे दो, तो बहुत ज़्यादा गंदी सिचुएशन हो जाती है। और मैटर ही नहीं करता चीज़ कितने की है इनके लिए।
गाड़ी वापस नहीं करी थी फिर आप?
गाड़ी उन्होंने वापस, सर वो बंदा मतलब आप सुन रहे होंगे वो डेफिनेटली, भगवान करे वो सुने, इतना बेशर्म आदमी था वो। मैंने कॉल करी, मैं कहा अंकल ओदे उपाय तो कर ला, जिप्सी तो मत लो, जिप्सी डजेंट मैटर, क्योंकि हम हमारी तो जान छूट जाए इससे, यही बहुत है। पैसे की आस कौन कर रहा है, पैसे ना आए साले। क्योंकि सर तीन चार बार क्या हुआ, छोड़ने गए पुलिस वाले यूनिवर्सिटी छोड़ गए गाड़ी, तेरह चलान, तेरह चलान दे के यूनिवर्सिटी वापस छोड़ गए पुलिस वाले गाड़ी, कैमरा कर करवा के सारा। यूनिवर्सिटी मशहूर है चंडीगढ़ पंजाबी यूनिवर्सिटी, तो उनको पता था कि ये सोलह सेक्टर के लड़के यहीं घूमते हैं, तो वो वापस छोड़ जाते थे गाड़ी। हम तो तीन चार बार बाजार में छोड़ दी गाड़ी सर, आरसी तो थी नहीं उसकी।
बाजार में छोड़ के हाथ जोड़े और रात को आके बोला, मैं कहा वीरे जित्थे भी हैगा तू आस पास, तेरी गड्डी फलानी जगह रखे है, और उसी वक्त हाजिर हो जाती थी वो चीज़, उसी वक्त।
क्या कहती थी?
हाथ ना लाई कहना, मतलब उसको ये था रेज कि मेरी गाड़ी। मैं कहा यार तू अपने बाप को बोल भाई, उसने बेची है मेरे को, मेरे को क्या पता यार तेरी है वो, है ना, मैं किस इंटेंशन से लेने जा रहा हूँ, मैं इस इंटेंशन से लेने जा रहा हूँ कि तेरी चीज़ खरीदने जा रहा हूँ मैं, और मैं तो हाथ ही ना लगाऊँ ऐसी चीज़ को। और जिसने रेकमेंड करी थी हमने, तो वो पहला पकड़ के मिस्त्री, वो जिससे मैं बता रहा हूँ मूसे वाला साहब ने ग-, जीप खरीदी थी, ऐसा बंदा वो बता रहा कहना फलाने गाँव पे खड़ी है जाके शानदार जिप्सी, वो भाई तू क्यों नहीं ले आया उसको बेचने के लिए, पचास साठ हज़ार तू भी कमाता। सीधा ही बता दिया, हम भी पागल एक्साइटमेंट में चले गए लेने, और घर से लिए उसके, और उसकी, उसकी माँ बोल रही थी गड्डी ना लेके जान दो, और ये भी बाद में पता सर उसकी माँ रो रही थी लिटरली कि मेरे मुंडे की इक्को निशानी है, इन्हूं ना लेके, उसके बाप के साथ लड़ रही थी, और उसका बाप he was trying to hide out the things कि यहाँ सीन ना क्रिएट हो, तब चीज़ें बाद में रियलाइज़ हुई। और वो बंदा मेरे को बता रहा है, कहना मेरी माँ रोंदी सी ना उस दिन, तू सालिया मेरी माँ दा रोंदा, गालियाँ देता था गंदी गंदी, बहुत गंदी गालियाँ, और इतना मतलब सर उसका जब मुंह खोलता बात करने के लिए, मैं बता रहा हूँ जब छाती पे था ना, जब वो मुंह खोल रहा था ना सर, इमेंस डार्कनेस, मतलब आपको नरक दिख जाएगा जेन्युइनली, इमेंस डार्कनेस। जब एंटिटी गुस्से में आती है ना, रोंगटे छोड़ो, मतलब मैं आपको तब ये लगेगा कि भाई ले जाएगी साथ खींच के, और इतनी इमेक्युलेट पावर, और मारते नहीं, मार नहीं सकते, मार नहीं सकते, मैं दे कैन मैनिपुलेट यू, मतलब ये आपसे ही कुछ करवा देंगे, ऐसा आपसे ही ऐसा कुछ करवा देंगे कि आप इतना ही डिप्रेशन में जाके खुद ही कूद जाओ नहर में कि भाई ये रोज़ आ जाता है मेरे साथ। और तब इसने इसका उपाय मैंने, मेरा मतलब सोलह सत्रह रेमेडीज़ किसी की चीज़ की होती नहीं मेरी, मैंने सोलह रेमेडीज़ करी इस चीज़ की, फिर आता रहा था, फिर आता रहा। उसके बाद फिर मेरे को बोल रहा है कि मेरा बापू है ना जड़ा, एक दिन मतलब कान में बातें हो रही, मेरा बापू बहुत फुद्दू बंदा, ये वो बातें, उसके बाद ठीक हो गया भाई, मतलब उसके बाद ठीक हो गया। अब क्या होता है एंटिटीज़ को छोड़ दी, और जिस जगह छोड़ी है उसके घर के चार सौ किलोमीटर दूर है, और उसको लेना देना नहीं, उसको यह है कि मेरी चीज़ खड़ी है ना हाथ ना लावे कोई, मतलब यही होता है उनको कि बंजर हो जाए, बियाबान हो जाए, बस हाथ ना लगाए कोई, क्योंकि एक्सेस खुद नहीं कर पाते ना चीज़ों पे, तो वो दूसरा चलाएगा तो खून खोलता है भाई, तैयार करा।
छोड़ दी उसके बाद।
एक उसकी माँ बता रही, बाद में उसकी माँ के पास जाके बैठ के आया सर मैं, ये चीज़ें मैं चलो बता ही देता हूँ, उसका फादर फिर एतराज़ करेगा। उसकी माँ के पास तीन बार चार बार गया मैं मिलने, ऐसी ऐसी बातें सुनाई उसने कि अलॉयज़ डलवाने थे नए, और कहती है तीन महीने हुए थे, खुद पैसे जोड़ रहा था इकट्ठे, और कह रहा बापू एक बार जस्ट एक ओपिनियन लेना होता है फादर का कि बापू मैं अलॉय पवाने हैं गड्डी च, और बापू ने बोला हाँ पवा लांगे, पैसे ले लिए, पैसे ले के जेब में रख गया, और जोड़े बेचारे ने तीन चार महीने पैसे गाड़ी में, उसको गाड़ी थी जो थी दुनिया उसकी सारी बंदे की, मतलब अलॉय व्हील के पैसे रख गया, और उसके बाद तो वो तीन थप्पड़ मार दिए, वो उसका चक्कर वहीं फंस गया सारा दिमाग गिरारी, वो भी शौकीन था वो गाड़ियों का। उसकी माँ ने मेरे को फ़ोटोज़ दिखाई, जब मैंने फ़ोटोज़ देखी ना तब मेरे रोंगटे खड़े हुए थे क्योंकि मैं वो, मैं उसकी माँ को मैं कहा आंटी मैं आपको स्केच बना के देता हूँ, आप फोटो तो क्या ही दिखाओगे मेरे को। कह दी रुक मैं दिखाती हूँ फोटो। और हैंडसम बंदा यार, और मेरे पास जिस सिचुएशन में वो बंदा आता था, हॉरिबल सर, भगवान ना करे किसी को ऐसी एंटिटी।
आपका उनसे पूछा पीछा कैसे छूटा फिर रेमेडीज के बाद?
रेमेडी सर, रेमेडी सब मैं वही उसी चीज़ पे रिसर्च कर रहा हूँ। मैं वो इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, सिंपल रेमेडीज़। और लोग ना, मैं नहीं चाहता किसी एस्ट्रोलॉजर का काम बंद हो, जो जो अफोर्ड करते हैं उनको लेने दो स्टोन वोन, पर जो गरीब आदमी है चाहता हूँ उनकी हेल्प हो जाए। मैं कभी पैसा नहीं लेता, रेमेडीज़ मैं लिख के देता हूँ सर। मैं करियर छोड़ दूंगा अपना, घर में अगर किचन के बाहर का कोई सामान बोल दिया ना मैंने तो मेरा नाम बदल देना, और अगर आसपास भी फटक जाए एंटिटी, जिम्मेवार बैठा हूँ मैं।
तो बताओ कुछ रे, कुछ रेमेडीज बता दो।
सर सबसे बड़ी चीज़, आप किचन में कभी भी विजन के अंदर लेमन्स, लेमन सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, नींबू एंटिटीज़ को सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं। सबसे सिंपल चीज़ है घोस्ट, जिन्नात। जिन्नात का आइडेंटिकल मतलब वो क्या होता है, जिन्नात हमेशा हॉर्न होंगे, हमेशा उसके वो हॉरिबल होती है शेप उसकी, और यही होती है, टांगे होती नहीं है, नीचे एक धुआं टाइप, और सात आठ फुट हाइट का होगा। और अच्छा जो जिन्नात होगा जिसको हम मोहम्मडन का पितर बोल देंगे, वो वाइट कलर की ड्रेस में दाढ़ी वाली एंटिटी होती है, बड़ी दाढ़ी वाली, और वो सिराने बैठती है। अदरवाइज नेगेटिव एंटिटी हमेशा पैरों में बैठती है बंदे के। आपको अगर छेड़ेगी ना तो पैरों से छेड़ेगी रात को, आपने देखा होगा चादर खींच दी, पैर पकड़ लिया ना। जिन्नात होगा सिराने आके बैठेगा। और जिन्नात सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होता है, सबसे ज़्यादा, क्योंकि मेरा जेनुअनली वो चीज़ डिस्कस करेंगे फिर कभी मेरा मौका लगा, वो पीछे लग गया ना सर, उसको एक स्पेसिफाइड रीज़न चाहिए पीछा छोड़ने का, उसको सूटेबल लगेगा तो वो पीछा छोड़ेगा, नहीं तो सारी उम्र पागल पागल करके रखेगा आपको, ऐसे ऐसे काम करवा देगा आपसे और आपको पता पता भी नहीं चलेगा। लिटरली आपको मर्डर तक करवा देगा वो, इतना गंदा पोजेशन है जिन्नात का।
बचना कैसे, रेमेडी क्या है उसकी?
सर वही कह रहा हूँ मैं, ये जो रेमेडी बता रहा हूँ ये सबके लिए है। जितना मर्जी तगड़ा हो भूत, अपनी ज़िंदगी में जितना मर्जी शानदार बंदा रहा हो, कभी भी डोर्स खोल नहीं पाते ये, घर के दरवाजे कभी भी खोल नहीं पाते, दीवारें कभी भी टाप नहीं पाते,
कोई भी स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग हो, जिन्नात की।
जिन्नात क्यों ना हो। I wish, हाँ बिल्कुल, दरवाज़ा नहीं खोल पाते।
अच्छा जी।
पर भाई हमने तो horror मूवी में देखा दरवाजे बंद करना, खोलना, नॉक करना।
नहीं, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स उनके साथ इतने पुट्ठे पंगे, मतलब उनके साथ सारी आइटम पेश करते हैं ये, क्योंकि वहाँ से एनर्जी सारी वहाँ से आती है, और एक सेकंड की बात या एक सेकंड की अपीयरेंस ड्रेन कर देती है, और पाँच छः दिन आएगा नहीं, फिर बैठा रहेगा सीढ़ियों में। मैंने तो प्रैक्टिकली ये चीज़ें देखी है ब्रदर, आया अपीयरेंस जाके बैठ गया, थका हुआ भाई, और जब कोई हंस रहा है तो पास आ जाएगी। और सबसे बड़ी बात, अपने बेडरूम में कभी खाली कुर्सियाँ नहीं छोड़ो।
मैं ये एक्टिव एक्टिव रेमेडीज़ बता रहा हूँ, पैसिव तो हैं, जब किसी को चिंबड़ जाए ये चीज़ पकड़ ले तो उसके बाद तो रेमेडीज़ हैं। वो मैं चाहूँगा कि आप लिख के बेशक डिस्क्लेमर में डालना, मैं तो कह रहा हूँ सारी दुनिया को पता चले यार कोई नेगेटिविटी हो ही ना कहीं भी।
और नींबू, नींबू जैसे आपने बोला था वो फ्रिज में रखना ही नहीं है या क्या है?
नींबू आपको मतलब ये नहीं होना चाहिए कंसिडर, आप किचन में घुसे और सारी दुनिया को पता है ये नींबू पड़े हैं, ऐसे मतलब होछापन लगता है आत्मा को, कहती है मैं नींबू दिखा रहा मेरे को, ये सिस्टम हो जाता है थोड़ा।
अच्छा।
तो नींबू ऐसा नहीं रखना घर पे, अगर आप यूज़ करते हो उसको रखो फ्रिज में। नींबू अगर हम बाहर डाइनिंग पे रख देते हैं सजा के, कभी नहीं करना ये चीज़, क्योंकि ये नींबू को ऐसे देख रहे होते हैं ऐसे ऊपर खड़े हुए। <laughs> मैंने ये चीज़ें रियलाइज़ करी हैं। नींबू की जो फ्रेगरेंस होती है ना, क्रेजी क्रेजी होते हैं उसके लिए, ऐसे चक्कर मारते रहेंगे नींबू के आसपास, पता नहीं क्या चार्ज चार्ज करता है इनको नींबू क्या। हाँ नींबू देखा सबसे ज़्यादा ऊट पटांग काम नींबू साथ होते हैं, पता है। नींबू में एंटिटीज आती है, सबसे जल्दी आती हैं सर, सबसे जल्दी। मर्क्यूरी, क्योंकि नींबू में अपने अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स अं, अंदर ही रिएक्शन चल रही हैं, और स्टैटिक जो चीज़ है ना, बिजली क्या है स्टैटिक, उसके अंदर कुछ ना कुछ कॉन्टीन्यूसली चल रहा है, तो एनर्जी वहीं से गेन करनी है इन्होंने, और कुछ नहीं है इनके पास, कुछ नहीं किसी ने इस, मतलब अगर बंदा दलेर है किसी का कुछ नहीं उखाड़ सकती है। आपके सामने बैठा हूँ, ऐसी ऐसी चीज़ों से निकला हूँ, ऐसी ऐसी चीज़ों से मैं नहर में नहा रहा हूँ, बीस मिनट नहाते हुए हो गए, और ऑल ऑफ अ सडन नहर के अंदर से बंदा बाहर आ रहा है। नहर के अंदर नहा रहा हूँ, आप नहा रहे हो, स्विम कर रहे हो, और एकदम से बंदा बाहर आए, पच्चीस तीस मिनट बाद कौन था भाई अंदर पानी, पच्चीस तीस मिनट कौन अंदर था, एकदम से बाहर आके कह रहा यार फ़ोन हैगा तेरे को। मैं कहा केड़ा फ़ोन, सीमेंस के फ़ोन चलते थे ना, इनकमिंग भी सत्रह रुपये की होती थी तब। तो मेरे फादर का फ़ोन मैं फुक फुकरा था, मैं कैरी करता था भाई दिखाऊंगा लोगों को फ्लॉन्ट करने के लिए। और मेरे दा, दादा का कनेटिक होता था, वो चाबी बांध के सोते थे, मैं चम्मच लगा के कनेटिक स्टार्ट करके भाग जाता था नहर पे नहाने, और वापिस आता था तो अंडरवियर सिर पे टांग के कि सूख जाए रास्ते में बदल लूँगा, पैंट पहन लूँगा। नहर पे नहाने जाते थे सर, तो रास्ते में एकदम से पानी के अंदर से निकल गई चीज़, तो वो बोल रहा मेरे घर पे फ़ोन कर दे। मैं कहा फ़ोन, मैं कहा इससे फ़ोन नहीं होता, कहना होता है कर फ़ोन, उसको पता होता है, पैस बैलेंस नहीं है उसमें, मिलाया हो गया फ़ोन, पीसीओ पे फ़ोन मिलवाया मेरे से, कहना बात कर, बोल दे कि फलाने के घर से, मैं नाम नहीं, फलाने के घर से बुला दे। जेनुअनली बंदे ने फ़ोन उठाया, उसका नाम भी बताया उसने, मैंने उसको बोला, एकदम से लेडी भी आ गई, कहती हाँ। मैं कहा आंटी ये मुंडा तुहाडा है कह रहा। मैं कहा हाँ दस की कहना। और मीन वाइल वो बंदा एक मिनट बात बोल के निकल गया, भाग गया। कहता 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 उन्होंने कह दे करणपुर आ जाओ, करणपुर, करणपुर राजस्थान में है, मेरे गांव से राजस्थान बॉर्डर, मेरे गांव से पाकिस्तान बॉर्डर, राजस्थान बॉर्डर, हरियाणा बॉर्डर तीनों लगते हैं बिल्कुल पास। तो राजस्थान में गंगानगर करणपुर। तीन दिन बाद पता चला सर कि उसी जगह पे जहाँ वो मेरे को मिला था ना, वहाँ सुसाइड किया था, करणपुर डेड बॉडी मिली थी, करणपुर में डेड बॉडी मिली, प्रताप केसरी अखबार की कटिंग है पर और देख लो मैं उस उसके बाद भी नहर पे नहाने गया हूँ, मुझे नहीं पता था, और उसी नहर पे नहाने गए, डंडे मार रहा है एक बंदा हमें, डंडे मार मार भगा रहा है हमें। मैं कहा क्या हो गया अंकल, रोज़ तो नहाते हैं यहाँ। कहता इत्थे नहीं आना, कहते मुंडा मरिया इत्थे पाँच सात दिन पहले। और तब का तड़प रहा था कि भाई घर पे पता ही नहीं किसी को, घर से निकला होगा लड़ लुड़ के।
तो मैं इतना परेशान हो गया सोच के, कहते ऐसे ऐसे करके लड़का था, हुलिया सेम, और मैं तब भाग गया काइनेटिक लेके अपना, और रास्ते में तीन चार खेत पार करते ही मेरे को मिल गया साला। और तब मिला ना जब, तो नीला हुआ पड़ा था, जैसे पानी में बॉडी स्वेल हो जाती है, नीला, पर हंस रहा खेत में खड़ा, कहता thank you वीरे, मुलाकात होगी मेरी घरदियां नाल, कहता। ऐसे मतलब number of cases, number of cases हैं।
भाई रेमेडीज ले लेते हैं, अब बहुत लंबा हो गया podcast.
बिल्कुल बिल्कुल सर। नॉर्मली राजस्थान से चला था ये, जो इन एक्सेस किया था इन्होंने आर एन डी करके की रेमेडी निकाली थी दरवाजे बंद वाली। राजस्थान में ना सबसे ज़्यादा थी ये चीज़ें एक टाइम पे, और ये आसपास उड़ती रहती थी, और घर पे कोई खाना बना रहा है ना, अंदर घुस जाती सीधा। नींबू यूज़ होता है खाने में, दरवाज़ा खुला हुआ है, एक सेकंड में अंदर।
ठीक है, और क्या रेमेडीज?
और दरवाज़ा हम जैसे अभी मंत्रित भी कर लेते हैं ना घर को, मीन वाइल अगर दरवाज़ा खुला हो तो एंटिटी अंदर घुस जाएगी बाहर, वो नहीं देखेगी कि घर बांध रखा है। नॉर्मली जैसे गलावा बांधते हैं ना हम, एक उपाय है एक सौ आठ हनुमान चालीसे, कोई भी कर सकता है घर पे, पढ़ लिए और सारी एनर्जी आपके आ जाती है बोल में, फूक मारा और वो चार्ज हो जाती है गलावा, और उस गलावे को आप दरवाजे के डायमेंशन पे ऐसा बांध दो, घुसेगी नहीं एंटिटी। ये प्री एग्जिस्टिंग एंटिटी अगर घर में है, ये उसके लिए ये रेमेडी। आप देखोगे घर से निकलती कैसे है वो, आप एक आधे मेंबर को घर पे ज़रूर सपना आएगा कि दुम दबा के भाग रही है वो। हनुमान जी बहुत बड़ी इमेंस पावर है, बहुत। मैंने ये चीज़ें, मैं हर किसी के अपने फेवरेट गॉड होते हैं ना, मेरे फेवरेट गॉड हनुमान जी बाद में बने हैं, जब मैंने रियलाइज़ किया कि यार ख़तरनाक बंदा है, क्योंकि उनसे सबसे ज़्यादा मतलब उनका झेल ही नहीं पाते, उनका तेज़ ही नहीं झेल पाते। हनुमान जी जिंदाबाद सिस्टम है मतलब। और हनुमान जी को अगर आप ध्यान रहे हो, अगर अंजनी माता या राम जी का नाम ले लिया तो आपको टच नहीं करेगी एंटिटी, क्योंकि हनुमान जी खुद नहीं आते, बिजी रहते, सिफारिश लगवानी पड़ती, या तो माँ की मानते हैं या भगवान राम की। अगर आपने नाम ले लिया कि अंजनी माता मेरी बात नहीं सुन रहे, ये करके ये काम हो जाए, उसी वक्त काम होगा, उसी वक्त। अगर कोई बंदा कह रहा है ना घर में बीमारियाँ हैं, एंटिटीज़ दिखना ज़रूरी नहीं है सर, बरकत उड़ जाना घर की, पैसा आउटकम, पैसा खर्चा हो रहा है पर आ नहीं रहा, बीमारियाँ हो रही हैं, और ऐसी इलनेस जिसका नाम ही नहीं सुना कभी, मतलब ऑल ऑफ अ सडन पता चल रहा है भाई बंदे को कैंसर हो गया, रनिंग करते हुए बंदे को। तो ये चीज़ें दूर भी ऐसे ही हो जाती हैं। आपको पता फलाना बाबा उसके पास गए भाई कैंसर ठीक हो गया, ये क्यों ठीक हो गया? क्योंकि कैंसर, जिसको कैंसर था वो आत्मा घुसी हुई थी बंदे में, समझो। वो अगर एंटिटी कैंसर से मरी है तो ऑब्वियसली कैंसर कैरी करके घूम रही है ना वो, तो जैसी ही अगर पोजेशन करती है तो कैंसर आएगा घर पे, और जैसे निकलेगी कैंसर चला जाएगा, चाहे एडवांस स्टेज का हो। तो रादर ये चीज़ों को पहले ही ट्रिगर कर दिया जाए, सिंप्लीफाइड हैं ये चीज़ें। और बता रहा हूँ मैं आपको, अगर आपके घर में एक हम मटके रखते हैं ना सर, मटके के ऊपर जो ढक्कन होता है, पानी, हमने पानी पी लिया, बच्चों की आदत होती है ढक्कन नीचे रख दिया, वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है वो चीज़। ढक्कन मट, मटके का ढक्कन नीचे ज़मीन पे रख दिया, पानी पी लिया, निकल गए। ये बड़ी सिंपल बातें हैं, बट अगर ये चीज़ें ट्रबल शूट कर ली हमने, आसपास नहीं फटकेगी, आसपास भी नहीं फटकेगी। और बहुत सारी सिंपल रेमेडीज़ है सर, आप किसी भी एपिसोड में टाइम लेके मेरी रेमेडीज़ मैं आपको भेजूंगा, मैंने लिखी हैं और ये प्रूवन है सर। मैंने
हम इसी एपिसोड के एंड में राइटिंग में लगा देंगे फोटोज।
106 के आसपास रेमेडीज़ हैं और शानदार रेमेडीज़, सारी चीज़ घर पे मिलेगी बंदों को। और जिसके घर में बुरे हाल हो रहे हो ना, वो भी याद करेगा कि भाई बंदा चीज़ बता गया था।
बिल्कुल भाई, जो आप कह रहे हो ये हम बिल्कुल कर देंगे। हम इस एपिसोड के लास्ट में लगा देंगे फ़ोटो, आपकी जितनी भी रेमेडीज़ हैं, 106, 100, जितनी भी रेमेडीज़ आप दोगे हम यहाँ पे लगा देंगे। और हम चाहते हैं ऑडियंस की हेल्प हो जाए, उतना बेहतर है।
और हम चाहेंगे ऑडियंस अगर मज़ा आया आपको तो कमेंट करो पार्ट टू के लिए, भाई के साथ हम भाई को फिर से इनवाइट करेंगे।
कमेंट करो, मेरे को मौका दो, मैं और अभी तो
हाँ तो बस यही है। क्या कह रहे थे भाई आप?
मैं बस यही गुस्ताखी माफ़, थोड़ा बहुत कुछ फालतू बोल गया, मैं कैरिड अवे हो गया हूँ सर, मैं जेन्युइनली बताऊँ, क्योंकि आप, आपको लगेगा ज़्यादा एग्जैजरेट कर रहा है, but genuinely I feel nervous कि आप मेरे पास बैठे हो।
अरे नहीं नहीं भाई जी, मज़ा आया।
मैं कह रहा हूँ शाहरुख खान साहब भी बैठे होते ना पास में, नर्वस नहीं होता, ज़िंदगी में नहीं हुआ नर्वस।
नहीं नहीं तब तो हम हो जाएंगे, ऐसे मत करो यार, वो तो वही, वो क्या है वो।
बंदा जिसको बंदा जिसको फॉलो करता है ना उससे होता है।
अरे भाई
मैं ये मैंने आज रियलाइज़ कर, अदरवाइज मेरे को ही होता था मैं सामने वाले को थोड़ा वो परेशान करता हूँ हमेशा, बट आज मेरे को लगा कि यार मतलब genuinely it's a dream come true.
<laughs>
मैं आपका हसल है ना, उसको सैल्यूट है, मैं उसको मानता हूँ यार।
थैंक यू भाई, थैंक यू सो मच। इस podcast को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और मैं कह रहा हूँ जितने भी बच्चे देख रहे हैं, छोटे बच्चे देख रहे हैं इस podcast को, तो भाई जितनी भी बातें हुई है ना इसको दिल से मत लगाना। और कहीं आप लोग भी ओवर थिंक कर रहे हो और चीज़ें फिर आप मैनिपुलेट हो रहे हो और आप फिर गलत डायरेक्शन में जा रहे हो, तो इसको बस as a regular podcast entertainment purpose के लिए लो। और थोड़ी सी आपकी अगर हेल्प हो जाए, आपके घर में कुछ नेगेटिविटी चल रही है तो उस चीज़ के लिए, इस, उस पर्पज़ के लिए इस podcast को लो। और इस podcast को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैला दो, शेयर कर दो। और हम आपसे मिलेंगे नए podcast में। Till then bye bye. Do like, comment and share and subscribe to Night Talk by Night Talk by Realhit. That is that is it, bye.